Hello everyone, welcome to PW OnlyIAS। दोस्तों, हम सबको पता है कि हम लोग रेगुलर बेसिस पर अपने मेंस की आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस कर रहे हैं और इस mains answer writing की प्रैक्टिस में आज जो दिन है वो है science and technology का। और science and technology के सिलेबस से आप सभी लोग वैसे तो बहुत ही अच्छे तरीके से वाकिफ़ होंगे, रूबरू होंगे, यहाँ पर सबको पता है। लेकिन एक बार ना थोड़ा सा मैं बस आपको एक झलक देना चाहता हूँ कि अगर आपने ऑलरेडी कर रखा है ऐसा ट्रेंड एनालिसिस तो it's good, अगर नहीं कराए तो just before the discussion of our complete paper हम एक बार यहाँ पर थोड़ा देख लेते हैं। इस पर डिस्कस करता हूँ, उससे पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन भी दे देता हूँ कि आज की इस टेस्ट की जो भी सबसे बेस्ट कॉपी है वो नीचे टेलीग्राम के एक डिस्क्रिप्शन लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पर क्लिक करके उन कॉपीज़ को भी एक बार एनालाइज कर सकते हैं। आप अपने कॉपी से थोड़ा सा कंपेयर भी कर सकते हैं, कुछ बढ़िया बढ़िया बातें मिले तो वहाँ से यार कॉपी भी कर लो, क्या जा रहा है, है ना। तो जो भी अच्छी चीज़ें हैं वो अपने साथ वाले कॉपियों से भी सीख सकते हो आप लोग। तो उसके लिए वो टेलीग्राम का लिंक नीचे दिया हुआ है, वहां पर डेफिनेटली एक बार जाके जरूर से देखना। इसके अलावा हम लोग बात करते हैं कि यार देखो GS paper 3 के अंदर जो ये science and technology आ रही है, इसमें इकोनॉमी तो आप लोग का ऑलरेडी डन हो गया, ऋषभ सर ने कर दिया होगा। अब इसके बाद science and technology में ऐसा दिखने में लगता है कि यार दो तीन दो तीन क्वेश्चन आ रहे हैं, इससे तो यार बढ़िया नहीं है, मजेदार नहीं है। बट यकीन मानो कि अगर ओवरऑल क्वेश्चंस देखोगे तो क्वेश्चंस के तादाद जो है वो बाकी के सब्जेक्ट से ना ठीक ठाक ही आते हैं। तो ओवरऑल अगर मैं आपको ये बोलूँ ना कि यार कितने क्वेश्चन आ जाते होंगे, तो आप ऐसा अंदाजा लगा सकते हो कि यही कोई बीस, बीस से बाईस परसेंट आप बोल सकते हो, है ना, बीस बाईस परसेंट के आसपास का कुछ क्वेश्चंस आते हैं। वन फिफ्थ बोल लो अगर छोटा छोटा बोलना है तो, है ना, वन फिफ्थ क्वेश्चंस। तो एक ऐसा टाइम भी था जब यूपीएससी ने science and technology से भर भर के क्वेश्चन पूछे थे, छह क्वेश्चन, कभी पांच क्वेश्चन, और ग्रेजुअली अब ये जो पूरा मुद्दा है वो चार और तीन में चलता है, तीन चार तीन चार का ऑल्टरनेट चलता है। तो दो हज़ार चौबीस का अगर मैं सेम टेबल बना के लिखूं तो चार क्वेश्चन आने की संभावनाएं हैं। और दूसरा ये भी है कि science and technology की फील्ड में इस टाइम पर ज्यादा डेवलपमेंट्स हुए हैं in comparison to rest of the subjects, तो हम बोल सकते हैं कि यार हो सकता है इस बार भी चार क्वेश्चन आ सकते हैं हमारे लिए। तो चार क्वेश्चन का वेटेज इस बार अगर हम लोग देखते हैं उसके बेसिस पर जरा हम लोग एक ना जनरल एनालिसिस करने की कोशिश करते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखते हुए। ये सबसे पहला थीम है, आप इसमें इमर्जिंग टेक्नोलॉजी के और IT sector के, कंप्यूटर सेक्टर के बहुत सारे टॉपिक्स इसमें देख सकते हो। मोटा मोटा देखा जाए तो दो हज़ार तेईस में आपको, वैसे तो ये वाला क्वेश्चन इकोनॉमी से भी रिलेटेड है, बट हाँ ई टेक्नोलॉजी चूंकि यहाँ पर बोला था तो थोड़ा सा आपको science and technology से रिलेट करना होगा। देखो मैं आपको ना एक चीज बताता हूं कि जब भी आप कोई भी टॉपिक पढ़ो ना science and technology का, तो उसमें एक बात का जरूर ध्यान देना कि ना सिर्फ आपके GS paper 3, यहां पर मैं लिखता हूं, ना सिर्फ आपके GS paper 3, GS paper 3 में कितने हैं भाई साहब, एक तो अपना इकोनॉमी है, एक अपना इंटरनल सिक्योरिटी है, एक अपना डिजास्टर मैनेजमेंट है और एक अपना एनवायरनमेंट है।
तो ये सारी चीजें ना आपके इंटर रिलेशन में होनी चाहिए यार। जैसे मान लो फॉर एग्जांपल आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करते हो, तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का हमारे प्राइमरी सेक्टर पर क्या एम्फेसिस पड़ता है, या फिर एज ए होल इकोनॉमी पर क्या प्रभाव पड़ता है, वो कैसे एम्फेसाइज कर रहा है, कैसे उसको ग्रोथ इनहेंसमेंट क्या दे रहा है, वो थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए। दो चार एग्जांपल्स हम लोग को पता होना चाहिए। Same goes with disaster management में एआई क्या कर सकता है, डिजास्टर मैनेजमेंट के अलावा इकोनॉमी सॉरी इन्वायरमेंट में हमारा एआई क्या कर सकता है। तो इस तरीके से ना थोड़ा सा आप अपना ब्रॉड पर्सपेक्टिव डेवलप करोगे तो डेफिनेटली आप लोग को कई सारे अच्छे पॉइंट्स भी देखने को मिल सकते हैं। और एक आधे एग्जाम्पल्स अगर आप रट के जा रहे हो पहले से तो यार आपके आंसर्स जो होंगे वो मल्टी डायमेंशनल होंगे। और यही हमारा अप्रोच होता है यार, किसी भी आंसर को मल्टी डायमेंशनल बनाना है। ऑलरेडी आप लोगों ने सत्रह अठारह दिन शायद ये क्लास कर रखी है, तो आप लोग ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ों को आप जान चुके होंगे, बहुत सारे बेसिक्स को आप लोगों इस तरीके से समझ चुके होंगे कि सर वो इंट्रो बॉडी कंक्लूजन वाला हिसाब किताब चलता है, क्वेश्चन के कीवर्ड्स को पढ़ना होता है, अंडरलाइन वगैरह करके सब अच्छे से करेंगे। बट डोंट वरी, क्वेश्चन में डिस्कशन करते हैं एक बार, यहाँ पर और भी क्वेश्चन देखते हैं। देखो इमर्जिंग टेक्नोलॉजी एक ऐसा सेगमेंट हो रहा है जहां से यूपीएससी अब धीरे धीरे फोकस करना स्टार्ट कर रहा है। क्यों? ऑब्वियसली बात है यार, हमारा टेक्नोलॉजी का पूरा सेगमेंट ही चेंज हो जा रहा है। जैसे कि आजकल के टाइम पर जिस हिसाब से चैट जीपीटी, जिस हिसाब से एलएलएम्स, ये सारे के सारे लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स, अभी कुछ दिन पहले आप लोगों ने न्यूरल लिंक के बारे में सुना होगा, है ना, तो ऐसे बीएमआईज की बात कर लो, ये सबके सब क्या कर रहे हैं ना, एक नए रिवॉल्यूशन को लेके आ रहे हैं। और यूपीएससी ऐसे प्रोस्पेक्टिव टेक्नोलॉजीज पर क्वेश्चन हमेशा पूछा करती है। Nano technology is also one of them, लेकिन नैनो टेक्नोलॉजी पर एज सच कोई बहुत ज्यादा करंट अफेयर साल भर में रहा नहीं था, इसीलिए उसका प्रोमिनेंस मैं नहीं बता सकता कि हाँ इस बार करंट अफेयर के उतने क्वेश्चंस आएंगे, बट हाँ आप प्रेडिक्ट कर सकते हो बहुत सारे। अभी हम डिस्कस भी करेंगे कौन कौन से टॉपिक से क्वेश्चंस आने की संभावनाएं हो सकती हैं इस बार। फिलहाल हम लोग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की एक यहाँ पर बात कर रहे थे, है ना। अब देखो यहाँ पर क्लिनिकल डायग्नोसिस की बात किया, कैसे यहाँ पर काम आता है, हेल्थ केयर सिस्टम में कैसे आर्टिफिशियल काम आता है। तो अब जब आप लोग science and technology भी पढ़ोगे ना तो उसके अंदर भी कई सारे थीम्स हो सकते हैं, है ना। अब थीम्स में क्या क्या है, जैसे कि मान लो एक थीम है आपका डिफेंस टेक्नोलॉजी, एक है आपका स्पेस, एक है आपका बायोटेक्नोलॉजी, एक है आपका नैनो टेक्नोलॉजी, एक है आपका ICT information and communication technology. इसके अलावा एक जो इंपॉर्टेंट मुद्दा आता है, हालांकि उससे कई कई साल से क्वेश्चंस नहीं आ रहे हैं, वो है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स। और कुछ जनरल सी चीजें आती हैं, जैसे कि कुछ साल हम लोग ने देखा कि यार नोबेल प्राइज पर क्वेश्चन पूछ लिया गया है ना, एक बार ब्लू एलईडीज के बारे में क्वेश्चन पूछ लिया गया। तो ऐसे ऐसे रैंडम क्वेश्चंस तो यार देखो आते रहेंगे, मैं और आप उसको प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हो, लेकिन हाँ जो हमारे हाथ में है जिसको कि हम आराम से प्रेडिक्ट कर सकते हैं, वो मैं आपको ये समझाना चाहता हूं कि जब भी आप कोई भी टॉपिक पढ़ो ना तो उसके एप्लीकेशन इन सभी फील्ड्स में सोचने की कोशिश करो, वो आपका दायरा बढ़ाएगा, आपके नए नए डायमेंशन सोचने पर आपको मजबूर करेगा और आप बाकियों से अच्छे आंसर्स लिख पाओगे।
तो ये डायमेंशनल अप्रोच जरूर से देखना। मैं आज के आंसर्स में आपको ये भी दिखाऊंगा कि कैसे स्ट्रक्चर्ड वे में आप सोच सकते हो, क्योंकि वो बहुत जरूरी है ना। आपका आंसर सिस्टमैटिक तभी लगेगा जब आपका थॉट प्रोसेस उस पर्टिकुलर टॉपिक के लिए बहुत ज्यादा क्लियर होगा, और वो तभी डेवलप हो पाएगा यार जब आपने उसको उस हिसाब से पढ़ा होगा, उस हिसाब से पहले से ही थॉट प्रोसेस डेवलप किया होगा। तो इन सब के बारे में आज डिस्कस करेंगे, डू नॉट वरी। हम लोग ऐसी बात कर रहे हैं। अब इसमें देखो और भी डायमेंशंस आप ऐड कर सकते हो। ये मैंने आपको सिर्फ एक एग्जांपल दिया कि हाँ science and technology कुछ ये अहम भूमिका निभाने वाले कुछ चैप्टर्स हैं। तो इन सेगमेंट्स में आप जरूर से उन टॉपिक्स को कनेक्ट करने की कोशिश किया करो। उनका ही एक टॉपिक है हेल्थ केयर, जैसे कि बायोटेक्नोलॉजी। बायोटेक्नोलॉजी के साथ ही मैं हेल्थ केयर को कनेक्ट कर देता हूं भाई, है ना। तो आप देखोगे कि biotechnology is one of such topics जिससे यूपीएससी हर साल एक दो एक दो क्वेश्चन पूछती है। तो you can not afford to leave biotechnology. आपको हर चीज बायोटेक्नोलॉजी के बारे में डिटेल से पता होना चाहिए। एट द सेम टाइम यहां पर हम लोग देखते हैं जैसे कि स्टार लिंक से क्वेश्चन आया है ना। स्टार लिंक इलॉन मस्क का प्रोजेक्ट है, और इलॉन मस्क के इस प्रोजेक्ट में इंटरनेट कनेक्टिविटी की बात हो रही है सैटेलाइट बेस्ड। तो जैसे अभी हम लोग एयरटेल वगैरह चलाने की कोशिश कर रहे हैं, या फिर जो भी कंपनी से आप लोग बीएसएनएल से या जिस भी कंपनी से आप लोग वाईफाई अभी सर्विस लेते होगे, अब वो सब बंद होके यार सैटेलाइट से डायरेक्ट कम्युनिकेशन आ सकता है। जैसे हम लोग अपने डिश टीवी एंटीनास को लगाते हैं छत पर, वैसे ही आप अपने इंटरनेट के लिए सैटेलाइट से डायरेक्ट कनेक्टिविटी ले सकते हो। तो ये सारी चीजें जो भी हम लोग को देखने को मिलती है, ये सारे फ्यूचर के टेक्नोलॉजीज। आप हर बार देखोगे ना यूपीएससी फोकस करेगी फ्यूचर के टेक्नोलॉजीज पर, जिन पे अभी काम चल रहा है। अगले आने वाले तीन से चार सालों में, पांच सालों में अब ये अपने पूरे फुल फ्लेजेड फॉर्म में होंगी। तो ऐसी टेक्नोलॉजीज को खोज खोज के लेके आना है ना। अब जैसे इसने बोला डेटा स्टोरेज पर एक क्वेश्चन आ गया है ना। फिर एक क्वेश्चन देखो नोबेल प्राइज इन फिजिक्स की जो हम बात कर रहे थे उस पर क्वेश्चन आ गया। फिर एक क्वेश्चन है इसका, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग और क्या क्वेश्चन आए इसमें। एक एग्रीकल्चर से रिलेटेड देखो आ गया। एग्रीकल्चर क्या है हमारे लिए? एग्रीकल्चर इकोनॉमी का प्राइमरी सेक्टर है, है ना। Primary sector of economy is agriculture. तो देख लो साइंस और एग्रीकल्चर को कंबाइन करके वो पूछते हैं इस प्रकार के क्वेश्चन कि साइंस कैसे डीपली इंटरवोवन है हमारे जिंदगी के साथ में। भाई साहब आप बताओ कि एग्रीकल्चर में क्या-क्या बदलाव लेके आया है या फिर क्या-क्या बदलाव ट्रिगर करता है। तो इस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं। कभी हम लोग के पर्सनालिटी बेस्ड क्वेश्चंस भी आते हैं, है ना। और साथ में रोबोटिक्स, रोबोटिक्स पर यार देखो ना बहुत पहले क्वेश्चंस आए हैं, अब क्वेश्चंस आते नहीं है। 2015-16 के बाद में आपको क्वेश्चंस ज्यादा दिखेंगे नहीं, इसीलिए robotics is one of the gone topics आप बोल सकते हो। क्योंकि देखो आज के जमाने में जो रोबोट्स है ना, अब उनका मायना मायने बहुत अलग तरीके से हो चुका है। आज के टाइम पर यार हम लोग ब्रेन चिप्स की बात करते हैं, है ना, छोटे छोटे चिप्स होते हैं जो कि एक नए प्रकार के रोबोट्स जैसे निकलते हैं। आज के टाइम पर रोबोट्स को हम लोग नहीं इस्तेमाल करते हैं बल्कि ड्रोन्स को इस्तेमाल करते हैं। अब जो आगे भविष्य में आने वाला रोबोट है, जैसे कि आप लोग ऑप्टिमस प्राइम जो इलॉन मस्क की कंपनी ही बना रही है, वैसे ही ह्यूमनॉइड रोबोट्स की बात कर सकते हो। तो यहां पर पहले के जमाने में जो रोबोट्स होते थे वो मतलब थोड़े से अलग किस्म के रोबोट्स हम लोग यहां पर पढ़ा करते थे, लेकिन अब के जो जमा अब के जो रोबोट्स हैं ना, they are mostly around the imitation of humans, कि कैसे इंसानों जैसे दिख सकते हैं, इंसानों जैसा काम कर सकते हैं। आप लोगों ने मूवीज देखी होगी अगर, आई रोबोट, विल स्मिथ की मूवी है, बड़ी शानदार सी मूवी है। तो जैसा विल स्मिथ की मूवी में आई रोबोट में वैसा रोबोट दिखाया गया था, आज के जमाने में वैसे रोबोट्स बन रहे हैं और इनफैक्ट मैं बोलता हूँ बन चुके हैं। बस हाँ, उतने एफिशिएंट नहीं है, उतना सोचने की क्षमता नहीं है उसमें। तो भाई साहब artificial intelligence, large language models, self development, self generation, artificial intelligence, बहुत सारी चीजें उसमें दिखाई थी। बट हाँ, उसका एक दो पोर्शन तो हम लोग डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट आज के टाइम पर देख रहे हैं। तो अब robot is a gone topic, जहां तक मुझे लगता है बहुत ज्यादा क्वेश्चंस आने की संभावनाएं होती नहीं है। अब यहां पर आप देखो साइंटिफिक रिसर्च के ऊपर क्वेश्चंस आते हैं, फिर कभी-कभी umpire decision review system in cricket, है ना, discuss its various components, silicon tape, ये सब कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जिसपे यूपीएससी बहुत पहले जमाने में कभी पूछा किया करती थी। अब इतने रैंडम चीजें नहीं आती हैं, mostly they are related with emerging technology. फिर इसके बाद हम देखते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म पर क्वेश्चन है। Micro organism is again related with biotechnology. यहां पर बायोटेक्नोलॉजी का कैसे फ्यूल शॉर्टेज में, बायोफ्यूल्स में कैसे काम ले सकते हैं, उस पर क्वेश्चन आया है। उसके बाद electric vehicle was a hot topic 2023 में, वहां से क्वेश्चन आया। फिर इलेक्ट्रिक एनर्जी को सनलाइट से कैसे रिलेट कर रहे हैं यहाँ पर, मतलब कि सोलर एनर्जी पर एक क्वेश्चन आ गया है। फिर इसी तरीके से आप न्यूक्लियर एनर्जी पर क्वेश्चन देख सकते हो, न्यूक्लियर एनर्जी पर क्वेश्चन देख सकते हो, कब, 2018, 2017। इस बार nuclear energy is again into the news. क्यों? क्योंकि इस बार this is the first time in the entire history of India after its independence that we have we have started, not started, at least we have initiated our second stage nuclear reactor, that is fast breeder reactor. Fast breeder reactor ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है यार। फास्ट ब्रीडर रिएक्टर एक्चुअल में क्या करता है ना, आपके लिए एक गेट ओपन करता है कि यार अब हम लोग थोरियम का इस्तेमाल करने के लिए तैयार होने वाले हैं। फास्ट ब्रीडर रिएक्टर का जो सेकंड जनरेशन आएगा उसमें हम लोग थोरियम का इस्तेमाल कर रहे होंगे। तो फास्ट ब्रीडर रिएक्टर अभी तक था ही नहीं। सोचो हमारे पास टोटल 23 न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं, जिसमें से 22 जो हैं वो किसमें फर्स्ट स्टेज ड्रिवन है, और जो एक ये आया है, एक अभी फास्ट ब्रीडर रिएक्टर स्टार्ट नहीं हुआ है, मतलब ये पावर जनरेट करना स्टार्ट नहीं किया इसने, हाँ लेकिन फ्यूल वगैरह डाल के चेक कर रहे हैं, बाकी सारी चीजों का यहां पर ध्यान रखा जा रहा है। तो this is how we can we can approach we can approach each and every theme. यहां पर बहुत सारे थीम मैंने आपके लिए दिए हैं। स्पेस सेक्टर से आप बात कर सकते हो, space sector is again one of those topics जिससे कि हर हर साल आप देखते हो कि क्वेश्चंस मोर और लेस आई जाते हैं। क्यों? क्योंकि इसरो इतना बढ़िया काम कर रहा है भाई साहब, इतना बढ़िया काम कर रहा है कि उसके न्यूज जो है वो हमेशा सुर्खियों में बने रहते हैं। और उससे रिलेटेड इस बार के जो प्रोजेक्ट्स हैं आप बोल सकते हो, जैसे कि गगनयान मिशन एक इंपॉर्टेंट मिशन है। आप बोल सकते हो हमारा जो जैसे अभी शुक्रयान पर तो देखो यार उतनी बात हुई नहीं है, लेकिन अभी हम लोग गगनयान के अलावा हम लोग एक रीलॉन्च व्हीकल प्लान कर रहे हैं, है ना।
Reusable launch vehicle, sorry reusable launch vehicle जो है वो, या फिर next generation launch vehicle NGLV. तो ये सारे टॉपिक्स जो है ना, ये स्पेस टेक्नोलॉजी से हमारे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। At the same time privatisation of space is again a very very important topic. क्यों? क्योंकि अभी अभी हम लोगों ने देखा है कि भाई साहब प्राइवेटाइजेशन को ही देखने को मिला है जब हम लोग बात करते हैं अपने नेशनल स्पेस पॉलिसी 2023 की। तो नेशनल स्पेस 2023 की पॉलिसी में प्राइवेटाइजेशन पर और फॉरेन इन्वेस्टमेंट पर बहुत ज्यादा मतलब जोर दिया गया है। एफडीआईज को हम लोगों ने स्पेस सेक्टर में अप टू 100% तक ओपन कर दिया है। तो इसलिए भी आप बोल सकते हो कि privatisation of space can be a topic this time. तो ऐसे ना आप ना प्रेडिक्ट कर सकते हो, मेंस का एग्जाम इसीलिए इजी है। और सोचो कि अगर मान लो कि आपने प्रेडिक्ट किया और ये नहीं आया, कोई टेंशन की बात नहीं है यार। आपके जो भी स्पेस वाले क्वेश्चंस आएंगे ना, आप उसमें ये सब ऐसे एग्जाम्पल्स को रिलेट करके लिख सकते हो। मतलब कि आपका डेटा मेंस के लिए हमेशा सुरक्षित रहेगा, बस वो स्ट्रक्चर नहीं टूटना चाहिए आपका, which we are going to learn in this lecture. So इस पर अब आप लोग पढ़ लेना यार इसको, है ना, थोड़ा सा आप लोग एनालाइज करना कि किस टाइम पर कौन सा मिशन इंपॉर्टेंट था इसलिए वो क्वेश्चन आया है। Then you can find out कि भाई साहब इस साल कौन सा क्वेश्चन आ सकता है या अगले साल कौन सा क्वेश्चन आ सकता है। तो ऐसे ही बायोटेक्नोलॉजी में, हालांकि इस, इस वाले डेटा में तो बहुत ही कम सेगमेंट दिया गया है, बट मैं इनको भी बायोटेक्नोलॉजी के अंदर ही मानता हूं भाई साहब। ये अप्लाइड बायोटेक्नोलॉजी और nano technology is again one of the topic. अगर इस साल क्वेश्चन नहीं आता है तो next year you can definitely say कि नैनो टेक्नोलॉजी पर एक क्वेश्चन आ रहा है। आज हम लोग एक नैनो टेक्नोलॉजी का क्वेश्चन भी डिटेल में देखेंगे। Health is again all about biotechnology, है ना, स्टेम सेल थेरेपी है वगैरह वगैरह। तो नैनो टेक्नोलॉजी और बायोटेक्नोलॉजी is interchangeably usable. हम बोल सकते हैं कि यार अब जो भी काम बायोटेक्नोलॉजी अभी तक करता था, इररेस्पेक्टिव ऑफ एनीथिंग, क्योंकि दोनों के काम करने का जो पोर्शन है उसका साइज जो है वो अप्रोक्सीमेटली सिमिलर ही है। जो डीएनए है हमारा, डीएनए वो अप्रोक्सीमेटली 10 नैनोमीटर विड्थ का होता है, है ना। अब हमारी जितने भी नैनो टेक्नोलॉजीज हैं वो सारे के सारे एक से लेके 100 नैनोमीटर के रेंज में काम करते हैं। तो अब चूंकि ये आपके डीएनए के विड्थ के बराबर हो जाता है, इसीलिए जितनी भी जीन एडिटिंग के टूल्स हुआ करते थे, जीन एडिटिंग के टूल्स हुआ करते थे कहां पर, हमारे बायोटेक्नोलॉजी के अंदर, जैसे कि क्रिस्पर कैस नाइन आप लोगों ने सुना होगा, है ना, क्रिस्पर कैस नाइन आप लोगों ने सुना होगा, Z F N zinc finger nuclease, आप लोगों ने टैलेंस का नाम सुना होगा, और इवन जो भी जीन साइलेंसिंग टेक्निक्स थी या वगैरह वगैरह, जो भी आप जेनेटिक इंजीनियरिंग में, जीन मॉडिफिकेशन में, जहां पर भी जो भी चीज देखते थे, अब उन सभी चीजों को हम लोग नैनो टेक्नोलॉजी की मदद से भी संभव बना सकते हैं। तो अब वो सारे टूल्स धीरे धीरे डेवलप हो रहे हैं, इसीलिए नैनो टेक्नोलॉजी धीरे धीरे ग्रेजुअली क्या होगा, आपके एग्जामिनेशन का एक इंपॉर्टेंट हिस्सा बनता जाएगा।
एंड अगेन आईपीआर पर जैसे मैंने बता दिया, बता दिया था यार कि लास्ट क्वेश्चन जो है 2019 में आया था, आज से 4-5 साल पहले। तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स पर ऐसा इंडिया बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है। हालांकि देखो इस बार वृद्धि देखने को मिलती है अप्रोक्सीमेटली 17% Of पेटेंट्स जो कि लास्ट ईयर हुए थे उससे 17% का इजाफा देखने को मिला है हमें। But if we compare with the neighbouring countries like China, यार उसका 10% भी नहीं है हमारे पास जो पेटेंट है हमारे पास साल भर में। तो इसीलिए अभी हम लोग ना इस फुटेज पर इतना अच्छा काम नहीं कर रहे हैं। हाँ, क्वेश्चन इस बारे में जरूर पूछा जा सकता है कि यार और क्या करना चाहिए, लेकिन अगेन पेटेंट जैसा कोई न्यूज, कोई लॉज, रूल्स, रेगुलेशन इस बार ऐसा न्यूज में रहा नहीं है, तो आप मतलब बहुत ज्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर पाओगे इस बार का क्वेश्चन इस, इस टॉपिक से। फिर एक traditional knowledge digital library TKDL काफी पहले न्यूज में हुआ करता था, तो इसी के बेसिस पर यार बाकी चीजें भी अब आप देख लेना एक बार, कॉपीराइट्स, पेटेंट्स, इन सब पे बड़े पुराने क्वेश्चंस आते थे। Let's start with our discussion. Sorry आपका इतना ज्यादा टाइम ले लिया मैंने, बट I hope कि ये डिस्कशन थोड़ा इंपॉर्टेंट था before we start our discussions of the question. तो पहला जो टॉपिक है, again it has been derived with the topic of artificial intelligence. Question says कि artificial intelligence has the potential to transform various sectors of the economy. Now you have to be very very specific in the question कि भाई साहब अभी ये स्टेटमेंट है, पूछा नहीं गया है कुछ भी, अब पूछेंगे। पूछा क्या है भाई साहब, इन्होंने पूछा ये है कि भैया जरा डिस्कस करना है तुमको, डिस्कस क्या करना है, डिस्कस तुम्हें करना है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एडवांसमेंट्स के सिग्निफिकेंस को डिस्कस करना है और कहां कहां पर किस किस फील्ड पे डिस्कस करना है। इन्होंने दो फील्ड हमें छांट के पहले दे दिया है, एक तो इंडिया के हेल्थ केयर पर और दूसरा एग्रीकल्चर सेक्टर पर। तो याद रखना कि अगर आप लोग बहुत ज्यादा बात ऐसी कर रहे हो जो कि इंडियन कॉन्टेक्स्ट के बाहर है तो भी नंबर मिलने के कम चांसेस हैं। आपको घुमा फिरा के अपने इंडियन कॉन्टेक्स्ट में ही बात करना है। अब बात करते हैं इस क्वेश्चन के पहले पार्ट की। पहला पार्ट जो कि इन्वर्टेड कॉमास में कोटेड है, ये जो कोट के अंदर यहां पर हमें मिल रहा है वहां से हमें एक डायरेक्शन मिलता है, and this is how we can think of writing introduction. Introduction जो है वो इस हिसाब से होना चाहिए हमारा जो कि हमारे इस पहले स्टेटमेंट्स को जस्टिफाई कर दे। मतलब कि अगर वो बोल रहा है बेटा कि अगर सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी, क्या बोल रहा है, सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी बोल रहा है, then we must be very very clear कि सर जी देखो आगे चलेंगे तो हमारे पास हेल्थ केयर जो है वो तो सेकेंडरी और टर्शियरी सेक्टर्स में आ ही जाएगा, and at the same time जो एग्रीकल्चर है it will come under primary sector, है ना। तो ये दो का जिक्र तो आगे क्वेश्चंस में डिटेल में होने ही वाला होगा।
But at the same time primary sector is individually dependent on agriculture, लेकिन सेकेंडरी और tertiary is not always about health care. बहुत सारी चीजें हैं ना, दवाओं का मैन्युफैक्चरिंग सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग दवाओं का ही थोड़ी होता भाई, बहुत सारी चीजों का होता है। तो we have to give the examiner a hint कि भैया मेरे को ना सिर्फ ये दो टॉपिक नहीं, जितने ब्रॉड अंडरस्टैंडिंग के साथ तुमने ये क्वेश्चन मेरे से पूछने की कोशिश की थी कि भाई साहब सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी सोचो, और फिर बाद में मेरे को लिमिट कर दिया, तो I will be focusing on the later half of the portion, मैं हेल्थ केयर और एग्रीकल्चर पर ही फोकस करूंगा, but let me introduce myself with the introduction कि भैया मेरे को सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी के हर एक सेक्टर का एग्जाम्पल पता है, आप बताता हूं मैं आपको, है ना। Now you have to be very clear कि ये क्वेश्चन पूछा नहीं है, है ना। तो क्वेश्चन के मार्क्स बहुत ज्यादा आपके इस पहले स्टेटमेंट पर मिलेंगे नहीं, है ना। ऐसा नहीं है कि the question is of 10 marks, बोले तो 150 words, you can not invest 70 100 words for the first part which has not been asked to you. भैया उस पर नहीं देना है जोर, हमें बस इंट्रोडक्शन के लिए उसने एक थीम दे दी, ये ले लो, खुश रहो, अब सोचना मत, जो मैंने दिया है उसी पर इंट्रोडक्शन लिख दो यार, क्या दिक्कत है। तो वही करना है आपको भी। इकोनॉमी के वेरियस सेगमेंट्स को आप जरा ध्यान में रखना। देखो प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी, इन सब पे जब भी हम लोग बात करते हैं तो एक सिर्फ यहीं पर खत्म नहीं होता है। वैसे जब आप ज्योग्राफी पढ़ते होगे आप लोग, तो ज्योग्राफी, ह्यूमन ज्योग्राफी में या इकोनॉमिक ज्योग्राफी रैदर टू से, वहां पर आप लोग के लिए यार एक क्वार्टनरी भी होता है, क्वार्टनरी सेक्टर भी होता है, वैसे तो क्विनरी सेक्टर भी होता है, बट चलो इतना चीज तो आप मेंशन ही नहीं कर सकते, but at least go with the few of the things with secondary और टर्शियरी और क्वार्टनरी, इतनी चीज तो आपको मेंशन करनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल जब भी आप लिखो क्वार्टनरी में तो you should focus upon the research portion, you must focus upon the education aspect जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से चेंज हो रहा है। आप अपने एग्जाम्पल्स दोगे उतना ही मजेदार। आप बोल सकते हो एग्जाम्पल में आप साफ, बिल्कुल साफ साफ शब्दों में लिख सकते हो कि UPSC preparation को आसान बनाने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का भरपूर इस्तेमाल हो रहा है, और इसमें आप आराम से आज के टाइम के जितने भी large language model based softwares हैं, जैसे कि आपके चैट जीपीटी, जेमिनाई, या फिर आपके पढ़ाई से रिलेटेड और जितनी भी चीजें आपको मिलती हैं, है ना, आप उन सब चीजों को कोट करो। रिसर्च के बेसिस पर आप बताओ कि किस हिसाब से डेटा को आज के डेट में रीड करना कितना आसान हो चुका है। अब यहां पर डेटा को रीड करना इतना आसान हो चुका है तो फिर उसका हेल्थ से मत कनेक्शन ले आना, दूसरे दूसरे सेगमेंट्स में बात करना, है ना। जैसे कि मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में आप लोग बात कर सकते हो।
लेट सपोज मैन्युफैक्चरिंग में आप लोगों ने बात किया, कोई भी ऑटो ऑटोमेटेड जितने भी, मान लो कार मैन्युफैक्चरिंग की बात किया आपने कि यार कार मैन्युफैक्चरिंग के जितने भी जो उसके सेफ्टी फीचर्स होते हैं, हम लोग उसकी टेस्टिंग भी आज के बेसिस पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर करते हैं। आप अपने इर्द गिर्द देखो ना, क्या चीज आपको दिखता है जो कि लगता है कि यार ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ड्रिवन है। जितने भी प्रोसेस आपको जहां से भी मिले वो कर लो। देखो यार, देखो आपको आंसर ऑलरेडी दे दिया गया है ना, I am not going to dictate each and every point of the answer, तो उतना करने की जरूरत है नहीं मुझे जहां तक उम्मीद है। आप लोग भी यार अच्छे खासे पढ़े लिखे इंसान हो और बढ़िया से आप लोग भी अपने आंसर्स को एनालाइज करोगे, पढ़ोगे ही, है ना। तो I am not going to discuss all the detailed points, मैं आपको एक ना थॉट प्रोसेस देने आया हूं यहां पर, जिससे कि आप एक ब्रॉडर एंगल पर किसी भी आंसर को अप्रोच कर सको। तो वी हैव जस्ट डिफाइन कि यार इससे ना हमारा इंट्रोडक्शन मस्त बन जाएगा। अब now what we have to focus upon is health care and agriculture sector, और उसके हमें क्या क्या बताने हैं, सिग्निफिकेंस और एडवांटेजेस। आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जितना भी हमारे पास यहां पर बेसिकली जितना भी हमारे पास सिग्निफिकेंस है उसको हमें ट्रीट करना है बस। अब सिग्निफिकेंस की बात कर लेते हैं एक बार, है ना। सिग्निफिकेंस की जब भी आप बात करो, एग्रीकल्चर की जब भी आप बात करो, तो always always you can define few of the things. जैसे कि जब भी आप बात करो यार एग्रीकल्चर की जब भी बात करो तो ना आप ऐसा किया करो हमेशा, जब भी आपके पास एक सेक्टर आता है एग्रीकल्चर, तो आप एग्रीकल्चर को हर बार तीन सेक्टर्स में डिफाइन कर सकते हो। कौन कौन सा? एक आपका है प्री हार्वेस्ट, एक है आपका हार्वेस्ट टाइम, और एक है आपका पोस्ट हार्वेस्ट टाइम। इन सब में अगर आप एक एक पॉइंट भी लिख दोगे तो भी आपका ये स्टेटमेंट जो है, ये सेगमेंट जो है जस्टिफाइड होगा और वो मल्टी डायमेंशनल कहलाएगा। तो जैसे कि हम लोग अगर इस बारे में बात करते हैं कि यार देखो हम लोग क्या करेंगे ना, प्री हार्वेस्ट की बात करते हैं। प्री हार्वेस्ट का मतलब क्या है, हम लोग क्रॉप मैनेजमेंट और प्लानिंग की बात कर सकते हैं। हम लोग यार देखो सीड्स की बात कर सकते हैं। सीड्स में क्या हम लोग कुछ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसे कुछ चीजें इस्तेमाल कर रहे हैं। हम लोग सॉइल हेल्थ को मेंटेन करने के लिए क्या कर रहे हैं, है ना। These all thing can come under pre harvest thing. अब यहां पर अगर आपको कुछ इनिशिएटिव्स के बारे में लिखना है, जैसे भी कुछ दिन पहले ही आ, मार्च या अप्रैल में एक इनिशिएटिव आई थी जिसका नाम था आ, नमो ड्रोन दीदी स्कीम, है ना। यस, लखपति दीदी टाइप ही है वो, लखपति दीदी स्कीम जैसे आया था वैसे ही समझ लो नमो ड्रोन दीदी स्कीम है ये। तो नमो ड्रोन दीदी स्कीम में क्या है, अभी कुछ दिन पहले एडिटोरियल में आप लोगों ने डिस्कस भी किया होगा, शायद इस चीज को पढ़ा भी होगा कि यूजुअली अब हम लोग क्या कर रहे हैं, विमेन को एम्पावर कर रहे हैं कि गांव में जितने भी सॉइल हेल्थ की बात है या फिर एग्रीकल्चर सिस्टम को और अच्छे से उनको रीड करना है, कौन सी फसल अभी उगानी चाहिए नहीं उगानी चाहिए, इन सब चीजों के लिए ड्रोन उड़ाना सिखाया जा रहा है उनको, है ना। तो सरकार उनको ड्रोन देंगे कि भैया तुम उड़ाओ कमाओ, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये ऐसी स्कीम जो है ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ड्रिवन होगी। और इनफैक्ट आप ये भी बोल सकते हो कि प्री हार्वेस्ट टाइम पर ऐसे बहुत सारे जितने भी ऐसे early detection of less nutrition या फिर जितनी भी ऐसी चीजें आती हैं वो सबके सब आपके इस सेक्टर में आ जाएंगे। अब यहां पर जैसे हमने नमो ड्रोन दीदी स्कीम की बात की, it will create rural women drone pilots. Harvesting के टाइम की जब भी बात करते हो तो यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा आता है, वो आता है आपका रियल टाइम डेटा एनालिसिस का, रियल टाइम डेटा एनालिसिस का। और इसके साथ ही साथ एक मुद्दा यह भी आता है कि जब आप हार्वेस्ट कर रहे हो तो आपका क्रॉप कितना सेगमेंट में हार्वेस्ट हो सकता है, कितना नहीं हो सकता है, इन सभी चीजों के लिए आपको एक ऑटोमेशन की जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। तो ऑटोमेटेड हार्वेस्टिंग भी एक टॉपिक में आप लिख सकते हो, हार्वेस्टिंग, ऑटोमेटेड हार्वेस्टिंग। फिर पोस्ट हार्वेस्ट में यार वही नॉर्मल सी बात है यार कि अपने पास स्टोरेज इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, अपने पास आप ये समझ लो मार्केट एक्सेसिबिलिटी कितनी है, और इन सब पर आप बढ़िया शानदार एग्जांपल्स दे सकते हो अपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड, है ना। किस सीड को कितना टेम्परेचर चाहिए, वी कैन एनालाइज, सब कुछ ऑटोमेटेड कर सकते हैं, सब कुछ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को बता सकते हैं, वो सब कुछ मैनेज कर सकता है। मार्केट एक्सेसिबिलिटी के लिए पता नहीं कितने सारे हम लोग वेबसाइट्स और डिजिटल कनेक्ट बना सकते हैं उनका, जहां से कि बैठे बैठे किसान अपने घर से ही सारी चीजों को सेल आउट कर सकता है। अगर एक प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर के बेसिस पर कनेक्टिविटी यानी रोड कनेक्टिविटी वगैरह दे दी, उसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का थोड़ा कम रोल आएगा, अदरवाइज मार्केट से कनेक्ट करने के लिए तो यार बहुत ही शानदार इसका रोल है। इसमें आप लोग एक्सेस का मतलब एग्जाम्पल दे सकते हो। एक तो यहां पर सिर्फ मार्केट एक्सेसिबिलिटी ही नहीं, बल्कि यहां पर जो पूरा का पूरा सप्लाई चेन मैनेजमेंट की बात आप कर सकते हो, एक होलिस्टिक टर्म है ये, है ना, सप्लाई चेन मैनेजमेंट की बात कर सकते हो। इसमें वैसे तो एक किसान ई मित्रा करके भी एक आता है, है ना, किसान ई मित्रा जो है वो पीएम किसान सम्मान निधि के अंदर एक चैटबॉट है, एआई चैटबॉट है कि फार्मर उससे कोई भी समस्या पूछ सकते हैं, वो उसका जवाब देता है। तो ऐसे इनिशिएटिव्स के बारे में थोड़ा और अच्छे से पढ़ो आप लोग। एक बहुत ही शानदार इनिशिएटिव है जिसका नाम है A I for A I, A I for A I. ये देखो है तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की इनिशिएटिव, लेकिन इसका एग्जांपल अगर आप इंडियन बेसिस पर दे दो, जैसे कि एक प्रोजेक्ट है इस ए आई फॉर ए आई के अंदर में, इसका नाम है सागू बागू प्रोजेक्ट, है ना, बड़ा ही फनी सा नाम है बट बहुत ही अच्छा काम कर रहा है ये सागू बागू प्रोजेक्ट, सागू बागू प्रोजेक्ट। ये जो प्रोजेक्ट है ना ये तेलंगाना का है, किसके अंदर में है, आई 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 फॉर ए आई, अरे ये है artificial intelligence for agriculture innovation, है ना। तो A I for A I world economic forum का ये जो पूरा इनिशिएटिव है उस, उसका एक सागू बागू प्रोजेक्ट है तेलंगाना में। वहां पर लगभग लगभग सेवन थाउजेंड फार्मर्स जो हैं, जो कि मिर्ची का प्रोडक्शन करते थे, चिली प्रोड्यूस करते थे, they have doubled their income at the same time production.
है ना। किसके वजह से हुआ है? डेटा मैनेजमेंट बहुत अच्छा करने लगे भाई साहब ये लोग। डेटा मैनेजमेंट कौन दे रहा था? एआई। एआई की तरफ से डेटा मैनेजमेंट इनका मिल रहा था। इसके अलावा जो भी एग्री टेक की जरूरत थी इनको, वो एग्री टेक भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ड्रिवन था। तो अब हम लोग यहां पर ना एक पॉइंट लिख सकते हैं कि जब हम लोग डबलिंग फार्मर्स इनकम की बात करेंगे, डबलिंग फार्मर्स इनकम, तो डबलिंग फार्मर्स इनकम के अंदर में ये एग्जाम्पल बहुत ही बेस्ट आता है कि वैसे तो पता नहीं है लेकिन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से we can achieve this doubling farmers income, है ना। इसके अलावा आप ये भी बोल सकते हो इसमें कि यार हर एक चीज का सस्टेनेबिलिटी कितना है और एनवायरमेंटल इंपैक्ट क्या है, इन चीजों को भी आप जब भी समझोगे उसको भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेट कर सकते हो। फिर इसके बाद हम लोग देखते हैं इसका सेकंड पार्ट। इसका सेकंड पार्ट जो है वो है बेसिकली हेल्थ केयर सेक्टर से रिलेटेड। हेल्थ केयर सेक्टर में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल कहां कहां पर हो सकता है? सबसे पहले तो हेल्थ केयर ट्रीटमेंट में आप सोचो कि ये आप ना सोचना स्टार्ट करो, सिर्फ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात हो रही है, ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो कि रोबोटिक कंट्रोल्ड होंगी, जो कि डिस्टेंट कंट्रोल्ड होंगी। जितने भी ऐसे सर्जरीज हैं, जितने भी ऐसे कॉम्प्लेक्स ऑपरेशंस हैं, वहां पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सहारा लिया जा सकता है। हम लोग पेशेंट्स डेटा को अपलोड करके, देखो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सबसे बड़ा फंडा, सबसे बड़ा जो मैकेनिज्म है या फिर सबसे बड़ा बेनिफिट जो है वो डेटा मैनिपुलेशन है, है ना। हम उतने अच्छे से डेटा को मैनिपुलेट नहीं कर सकते, अंडरस्टैंड नहीं कर सकते जितना अच्छे से एआई अंडरस्टैंड करता है। तो अगर हमने उसको भर भर के पेशेंट्स के डेटा दिए ना, तो हमें रिटर्न में बहुत अच्छे सेगमेंट वाइज बाइफरकेटेड रिजल्ट्स देगी और इनफैक्ट वो आगे किसी भी पेशेंट्स को ट्रीट करने के लिए डॉक्टर्स को सजेशंस भी देगी कि इस तरीके के पेशेंट्स पिछले पांच साल में जितने भी आए हैं उन सबका इतना परसेंट रेशियो रहा है इस ट्रीटमेंट से सही होने का, तो अब आप इस ट्रीटमेंट को आगे और कंटिन्यू कर सकते हो। तो इस, इन सभी चीजों के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जरूरत पड़ेगी और वो सारी चीजें काम में आ रही हैं। इसके अलावा देखो जितने भी हमारे टेलीमेडिसिन, रिमोट क्लिनिक का कॉन्सेप्ट है, वो सब के सब कैसे आ रहे हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से। आज के टाइम पर कितने सारे एप्लीकेशंस बन चुके हैं कि just you have to tell your symptoms, है ना। जब भी आप उसमें लॉग इन करके डॉक्टर से बात बात करते हो, वो जमाना गया। आपको अगर नॉर्मल फीवर वगैरह है तो आपसे तीन चार पांच क्वेश्चंस वो चैटबॉट ही पूछ लेता है उसके बेसिस पर। इनफैक्ट आज के टाइम पर जो फिटनेस ऐप्स आते हैं हेल्दीफाई मी टाइप के, वहां पर भी आपको देखोगे तो वहां पर भी एआई चैटबॉट मिलती है। वहां पर भी आप पूछोगे कि भाई साहब मेरे को क्या क्या खाना पीना चाहिए, वो आपको सब बताएगा कि तुम्हारे डेली इनटेक में इतनी चीजों की कमी है, तुमको अब ये, ये चीज खाना चाहिए। उससे पूछोगे ये कहां से मिलेगा, तो वो पूरा रेसिपी के साथ आपको बता देती है कि भाई ये चीजें यहां से मिलेगा, ऐसे बना के खा लो। तो मतलब क्या है, उंगली पकड़ के चलने वाले काम है। तो ये सारी चीजों को आप लिख सकते हो फिर इसके बाद हम लोग के जितने भी ड्रग डिस्कवरी की बात आती है उन सब जगहों पर भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का बहुत बड़ा योगदान है। इस तरीके से आप बहुत बहुत सारी चीज़ों को जहां पर भी डेटा आ सकता है वहां पर आप इसको लिख सकते हो, है ना। अपने आरोग्य सेतु ऐप को मेंशन करना मत भूल जाना। फिर इसके बाद देखो एक सेगमेंट है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा वो पढ़ते हैं, कहाँ जाएगा ये सब तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ही चल रहा है। हाँ ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो हमारा डिफेंस से रिलेटेड है, आई थिंक, है ना, डिफेंस ही है ना। हाँ, indigenisation of defence technology, indigenisation of defence technology. यहां पर ना देखो एक मैं आपको और अच्छी चीज बताता हूं, हमारे सभी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट जितने भी हैं, जैसे मान लो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है या फिर मिनिस्ट्री ऑफ स्पेस है, स्पेस नहीं है तो डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस है, department of space, department of atomic energy, या फिर जब भी आप लोग मतलब ऐसे किसी भी मिनिस्ट्रीज की बात करते हो ना, उन सबका एक एक आधे स्लोगन्स होते हैं, अगर आप उनको याद कर सको तो आपके आंसर करने में वो बड़ा ही योगदान देंगे और बड़ा ही यूनिक सा इंट्रोडक्शन देंगे आपको। जैसे कि आप कहीं पर भी मेंशन कर सकते हो इसमें, एक एक आपको बहुत ही बहुत ही सुंदर कोट मैं बताता हूं, यहां पर है, जब भी डिफेंस में आप जाओगे ना तो लिखा होता है बलस्य मूलम विज्ञानम। इसका मतलब है the source of strength lies in science, मतलब बल जो मूल रूप से बल जहां पर मिलता है वो क्या है, वो विज्ञान है। द स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ जो है वो कहां से मिलता है, उसका बेसिक स्ट्रेंथ जो हमें मिलता है वो साइंस से मिलता है। तो आप इस चीज को ना थोड़ा सा एम्फेसाइज करते हुए लिख सकते हो, इस चीज को इंट्रोडक्शन में कहीं पर डाल सकते हो और उस हिसाब से आप वहां से शुरू कर सकते हो कि यार कैसे डिफेंस हमारे इंडियन स्ट्रैटेजिक ऑटोनॉमी को मेंटेन करने की बात करते हैं। अब देखो जब भी डिफेंस जैसा कोई भी टॉपिक आता है तो सबसे पहले आपको इस बात का क्लियर करना बड़ा जरूरी है कि एक्चुअल में डिफेंस के अंदर हम लोग पढ़ते क्या क्या है। अब आप उसको जरूर से मेंशन करना, जैसे कि आप सबसे पहले मिसाइल्स की बात कर सकते हो, स्टार्टिंग विथ मिसाइल्स। अब मिसाइल्स भी ना कई प्रकार के हैं, जैसे कि कुछ हमारे लिए बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं, कुछ हमारे लिए बैलिस्टिक मिसाइल और अपना एक ब्रह्मोस टाइप का मिसाइल हो सकता है ना। जो बैलिस्टिक मिसाइल है वो आपको पता है कि इसमें आपके अग्नि मिशन, अग्नि मिसाइल्स की बात आ जाएगी, है ना। अग्नि, अग्नि फाइव की बात कर सकते हो आप इसमें। अग्नि फाइव के साथ साथ आप इसमें दिव्यास्त्र मिशन की भी बात कर सकते हो कि अब तो इसमें और भी ज्यादा चीजें मेंटेन हो चुकी हैं। फिर इसमें आप नेक्स्ट ब्रह्मोस की बात कर सकते हो। ब्रह्मोस, ब्रह्मोस क्या है, एक क्रूज मिसाइल है।
क्रूज मिसाइल। तो मिसाइल्स दो प्रकार की हो गई। अब मिसाइल्स के और भी सिस्टम्स हैं, जैसे कि हमारे पास आप बोल सकते हो कि एंटी मिसाइल्स भी हैं। एंटी मिसाइल्स इज लाइक कि अरे यार हमारी न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन पॉलिसी जो बोलती है वो बोलती है नो फर्स्ट यूज। अब नो फर्स्ट यूज में किसी ने हमारे ऊपर अगर मिसाइल दाग दी न्यूक्लियर तो हम क्या करेंगे? उसके लिए हमारे पास एंटी मिसाइल्स होनी चाहिए ना। तो एंटी मिसाइल्स भी हमारे पास हैं ऑलरेडी, तो वो एंटी मिसाइल का जिक्र करो। इसके अलावा जितना भी हमारे पास है ये सारी चीजें तो हमने बनाई हैं, है ना, ये सब हम बना रहे हैं। इसके अलावा कुछ जो एक्सपोर्ट हो रहा है इस क्वेश्चन का वो टॉपिक नहीं है, इसलिए मैं आपको नहीं बता रहा हूं। नहीं तो अभी जैसे हम लोग हमेशा देखते हैं ना एस फोर हंड्रेड देखते हैं, या फिर आ, जो भी हम लोग डिफेंस मैकेनिज्म में आते हैं, मतलब कि missile defence system, defence missile system बोलते हैं, जो भी आप बोलते हो, उस तरीके से मिसाइल्स को अलग अलग सेगमेंट्स में डिफाइन कर सकते हो। इसके बाद ना आप एक एक करके स्टार्ट करो, एक एक सेगमेंट को पकड़ना स्टार्ट करो। जैसे कि आप स्टार्ट कर सकते हो नेवी को, है ना, नेवी को आपने मेंशन किया तो नेवी पे हमारे पास सबसे इंपॉर्टेंट क्या क्या चीजें होती हैं। हमारे पास नेवी में होता है एक तो फ्रिगेट्स होते हैं, फिर हमारे पास होते हैं डिस्ट्रॉयर्स, हमारे पास होते हैं एयरक्राफ्ट कैरियर्स, फिर हमारे पास होते हैं सबमरीन्स। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं, है ना। और इन सभी चीजों में जैसे फ्रिगेट्स, डिस्ट्रॉयर्स, इन सब में आप कुछ भी मतलब कुछ प्रोजेक्ट्स के अंदर में आते हैं फिफ्टीन ए, फिफ्टीन बी, ये सब आप लिख सकते हो। सबमरीन में जैसे अभी अभी तुरंत तुरंत एक नया मुद्दा आया है, क्या है? आईएनएस अरिघात, आईएनएस अरिघात। तो आईएनएस अरिहंत के बाद आईएनएस अरिघात, अरिघात और अरिहंत दोनों जो हैं वो हैं एसएसबीएन टाइप के, मतलब कि nuclear powered nuclear weapon capability वाले ये सबमरीन्स हैं, बड़े बड़े सबमरीन्स हैं ये सब। मतलब कि ऐसा बोला जा रहा है कि इंडिया ने अगर एसएसबीएन टाइप के सबमरीन बना लिए तो इंडिया कैसे भी प्रकार के सबमरीन बना सकता है। अरिघात तो बहुत ज्यादा इंडिजिनियसली डेवलप्ड है, और इनफैक्ट इसके आर्टिकल में ये भी मेंशन किया जा रहा है कि अब जैसे प्रॉफिट पूछ रहा है ना ये कि भाई साहब ये बताओ कि इंडिया से स्ट्रैटेजिक ऑटोनॉमी में क्या कंट्रीब्यूशन होगा डिफेंस टेक्नोलॉजी का अगर हम लोग इंडिजिनाइजेशन की तरफ जाते हैं। सबसे बढ़िया तो यही चीज है यार कि जब खुद से बनाओगे इसमें कभी भी मरम्मत की जरूरत पड़ेगी, कभी भी उसको मॉडिफिकेशन की जरूरत पड़ेगी, तो यू कैन इजिली डू. हर बार किसी बाहरी देश पर आपको आना नहीं पड़ेगा ना, मतलब डिपेंडेंट नहीं होना पड़ेगा। This is one of the major points जहां पर आप इन सब चीजों को मेंशन कर सकते हो कि इंडिजिनाइजेशन से कैसे फायदा मिलने वाला है। नेवी इसी तरीके से जब भी हो जाता है तो आप इसके बाद एयरफोर्स के बारे में आओ। एयरफोर्स के पास में भी आप इस तरीके से बहुत सारे हेलीकॉप्टर्स या फिर जो भी प्लेन्स हमारे पास हैं या फिर फाइटर प्लेन्स जो हमारे पास हैं, है ना, वो सब लिख सकते हो। हालांकि फाइटर प्लेन्स अभी हमारे पास खुद का बहुत अच्छा नहीं है, है ना, तेजस वगैरह हम बना रहे हैं, बट तेजस अभी बोला जा रहा है कि यार जब नया वाला आएगा ना, नेक्स्ट जनरेशन तेजस, तेजस थ्री जो आएगा वो थोड़ा सही रहेगा, उसमें इंजन वगैरह थोड़ा इंप्रूव करके दे रहे हैं। तो अब क्या होगा, हमारा इंपोर्ट कॉस्ट बचेगा, हमारी जो टेक्नोलॉजी है वो अब जैसे अरिघात है ना, इसकी जो भी स्पेसिफिकेशंस हैं वो पब्लिक नहीं की गई है, सीक्रेसी मेंटेन होता है इससे हमारा जो डिफेंस है वो और मजबूत होता है। और जब हम लोग सेल्फ मेड कोई भी चीज करते हैं तो उसके बेसिस पर जब हम लोग न्यूक्लियर ट्रायड अचीव करते हैं तो वो असल मामले में न्यूक्लियर ट्रायड है यार। मांग मांग के तो कोई भी खरीद सकता है यार, इंडिया के पास इतना पैसा तो ही है कि एक सबमरीन खरीद ले, एक एयरक्राफ्ट कैरी सॉरी एक फाइटर जेट खरीद ले, और एक आपका कोई भी लैंड सरफेस के लिए टैंकर वगैरह खरीद ले, और सब पे न्यूक्लियर वेपन दाग दे और बोले कि भाई साहब अपना न्यूक्लियर ट्रायड कंप्लीट हो चुका है। तो ये तो दूसरे दूसरे की टेक्नोलॉजी लेके उस पर न्यूक्लियर वेपन फिट करना हुआ। इंडिजिनसली बिल्ड न्यूक्लियर ट्रायड अब इंडिया के पास है, वैसे आईएनएस अरिहंत के आते ही हो गया था, तो ये काफी इंपॉर्टेंट सेगमेंट है हमेशा से। इसके अलावा आप इस तरीके से आपके आर्मी वाले सेगमेंट पर भी ऐसे ही बात कर सकते हो, है ना। तो अर्जुन मेन बैटल टैंक है, वहां पर आप उसका जिक्र कर सकते हो। इसी तरीके से आप ये भी बता सकते हो कि देखो इसके मतलब इसमें क्या पूछा है कि इंडिजिनाइजेशन के मदद से, डिफेंस टेक्नोलॉजी के इंडिजिनाइजेशन की मदद से इंडिया के स्ट्रैटेजिक ऑटोनॉमी और नेशनल सिक्योरिटी पर क्या कंट्रीब्यूशन है। तो एक तो हो गया हमारे पास स्ट्रैटेजिक ऑटोनॉमी से क्या फायदा मिलेगा। अरे बढ़िया चीज है ना यार, इन सब चीज को हम बना रहे हैं तो डिपेंडेंसी कम हो रही है, हमारी सिक्योरिटी और इन्हेंस हो रही है। तीसरी चीज क्या है कि हमारा एक्सपोर्ट इन सभी चीजों के लिए एक इकोनॉमिक लेवल पर डिपेंडेंट हो रहा है। इसके चलते हम अपनी सॉफ्ट पावर को बढ़िया से इंक्रीज कर पाएंगे, है ना। जितने भी हमारे थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज हैं उन थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज को हमने इंडिजिनाइज कर लिया ना। अब जैसे ब्रह्मोस का है, ब्रह्मोस का अब हम लोग एक्सपोर्ट वर्जन निकाल रहे हैं। BrahMos is one of the best cruise missiles ever developed by this this world. तो ऐसे वर्ल्ड क्लास मिसाइल्स को या फिर किसी भी सिस्टम्स को हम लोग आराम से यार फिर इसको बेच सकते हैं। ये सारी स्ट्रैटेजिक ऑटोनॉमी मिल गई। नेशनल सिक्योरिटी के रिस्पॉन्स में आप क्या बोल सकते हो, जैसे कि अब हम लोग ज्यादा प्रिपेयर्डनेस के साथ काम कर सकते हैं जब भी थ्रेट का रिस्पॉन्स देना होगा, because सामने वाले कंट्री को भी नहीं पता है कि भाई साहब अपने पास क्या चीज है, कैसे काम करता है, उसका कहीं पर भी डेटा जो है वो बाहर निकाला नहीं गया है। तो इसी इन्हीं सब तरीके से बेहतर डिफेंस सॉल्यूशन अपने हिसाब से टेलर्ड मेड सॉल्यूशन बना सकते हैं। ये सारी चीजें आप लिख सकते हो, है ना। इसमें जरूर से यार अपने डीआरडीओ का जिक्र करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और आजकल के टाइम पर जिस हिसाब से अपने रोबोट्स का इस्तेमाल हो रहा है या फिर जो भी डिफेंस में आजकल जो नए चीजों का इस्तेमाल हो रहा है, जैसे कि अब मैंने आपको बताया था कि बेटा कोई भी आंसर लिखो आप तो आप क्या करो, आप हमेशा थोड़ा सा ना उसके बियॉन्ड जाके सोचने की कोशिश करो। For example this is the question of defence technology, but defence का रिलेशन और कहीं पर है क्या? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ में मिलेगा क्या? इसके बाद इसका उपयोग नैनो टेक्नोलॉजी के साथ मिलेगा क्या? इसका उपयोग क्या आपको बायोटेक्नोलॉजी, तो एग्जैक्टली चलो बायो वेपन्स वगैरह की तो बात नहीं कर रहे हैं क्योंकि वो सब तो अपना बैंड है, बट हाँ नैनो टेक्नोलॉजी में हम लोग नैनो ड्रोन्स की बात कर सकते हैं। हम लोग इसके अलावा नैनो टेक्नोलॉजी में हम लोग नैनो बैटल सूट्स की बात कर सकते हैं। तो जब भी डिफेंस का क्वेश्चन आए ना तो आप इस थीम पर जरूर से सोचो कि उसका कितना कॉन्टेक्स्ट हम लोग डिफाइन कर सकते हैं, कितनी सारी चीजें अभी फिलहाल न्यूज में चल रही थी, और उसके अलावा जो डिफेंस के बियॉन्ड वाले टॉपिक्स हैं, है ना, उनको कैसे इस्तेमाल में लेके आएंगे। तो this is how you can approach the questions. तो ये था हमारा एक और क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हम लोग एक बार फटाफट से और देखते हैं यार। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन तीन कहाँ गया? अभी भी दो ही चल रहा है। अरे रुको, इतना तेज नहीं जाना है। ये यार इतना तेज चला गया, चार पे पहुंचा दिया इसने। हाँ ये रहा तीन। Recently India has developed, yes ये रहा। यहां पर है कि रिसेंटली इंडिया जो है वो आर्टेमिस अकॉर्ड का ट्वेंटी सेवेंथ सिग्नेटरी बना है। अब इस कॉन्टेक्स्ट में जरा आप एनालाइज करके बताओ कि इंडिया के जो एक्सप्लोरेशन प्रोग्राम्स हैं स्पेस वाले, उन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, what will be the implications of it, इसको एनालाइज करना है। अब जब भी कोई चीज को एनालाइज करना है तो analyse is a keyword for us, analyse is a keyword for us. और इंट्रोडक्शन बनाने के लिए जैसा पहले क्वेश्चन में हम लोगों ने बात किया था कि पहला स्टेटमेंट इसका पढ़ोगे तो कोई क्वेश्चन नहीं पूछा उसमें, जस्ट प्रोवाइडिंग इंफॉर्मेशन। वो इंफॉर्मेशन क्या है भाई? वो इंफॉर्मेशन है कि recently India became twenty seven signatory. इसके बाद और भी लोग बने, यस बने हैं। शुरुआत में आर्टेमिस अकॉर्ड क्या था उसके बारे में बताना पड़ेगा। तो यहां पर एक चीज देखना बहुत जरूरी है कि आर्टेमिस अकॉर्ड जो है इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। आर्टेमिस अकॉर्ड नासा का जो है, यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आर्टेमिस अकॉर्ड जो है वो बेसिकली एक 1967 की एक ट्रीटी थी जिसको हम लोग बोलते थे outer space treaty. Outer space treaty, इसी से, इसी के ऊपर बेस्ड ये अकॉर्ड है, आर्टेमिस अकॉर्ड। आर्टेमिस अकॉर्ड के अंदर में टोटल ऐसे चार मिशंस हैं, चार मिशंस हैं। इन चार मिशंस में से एक मिशन जो है वो ऑलरेडी डन है 2022 में ही, और जो अगला मिशन है जो कि 2024 में होने वाला है, it is It is more और less a fly by mission. क्या है भाई? फ्लाई बाई मिशन। और ये मैंड फ्लाई बाई मिशन है, है ना, मैंड फ्लाई बाई मिशन है। इसका मतलब ये है कि यहां पर एस्ट्रोनॉट्स, चार एस्ट्रोनॉट्स चंद्रमा के ऑर्बिट से ऊपर ऐसे हेलो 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 और बाय बाय बोलते हुए निकल जाएंगे। This is a fly by mission, है ना। हम लोग किसी भी स्पेस एक्सप्लोरेशन में जब भी पार्टिसिपेट करते हैं तो उसके कुछ नियम होते हैं। जैसे कि सबसे पहले हम लोग प्रोब मिशन भेज सकते हैं, प्रोब के साथ मतलब ऑर्बिटल मिशन और प्लस प्रोब मिशन भेज सकते हैं। मतलब कि ऑर्बिटल मिशन भेजो बट फिर कुछ गिरा दो नीचे, जैसे कि चंद्रयान वन अपने आप में था। फिलहाल अभी इसके बारे में और तो आपको पता ही होगा यार, ऑर्बिटल के साथ फिर रोवर भेज दो, इससे भी मन ना भरे तो फिर वो फ्लाई बाई मिशन भेज दो ह्यूमन वाला, इससे भी मन ना भरे तो नेक्स्ट स्टेज पर इंसानों को उसके चंद्रमा की धरती पर उतार ही दो। फिर स्पेसिफिकली वहां पर भी न मन ना भरे तो फिर भाई साहब वहां पर अपना पूरा बसेरा इकट्ठा कर दो कि वहां पर अब फ्यूचर में कोई भी स्पेसशिप डॉक करने की कोशिश करेगा तो वहां पर डॉक करेगा और फिर नीचे आराम से उतर के टहल घूम के अपना रिसर्च करेगा। तो बेसिकली आउटर स्पेस ट्रीटी क्या कहता था? आउटर स्पेस ट्रीटी के तीन मेजर मुद्दे थे, उसमें से एक जो सबसे इंपॉर्टेंट जिस पे ये काम करता है वो ये है कि देखो आपको ना लीगली बाइंडिंग पीस के साथ ही स्पेस को एक्सप्लोर करना है। मतलब कि इसका जो सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा था आउटर स्पेस ट्रीटी का वो ये था कि आपको किसी भी तरीके से, किसी भी तरीके से वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन को, W M Ds, weapons of mass destructions को आपको भाई साहब स्पेस में नहीं डालना है। कुछ भी हो जाए स्पेस में वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन नहीं जा सकता है। इसके अलावा, इसके अलावा जो इसका एक था कि किसी भी सेलेस्टियल बॉडी, किसी भी सेलेस्टियल बॉडी पर military activities are strictly prohibited, नहीं करना है। This is one of the outer space treaty और पीसफुल इस्तेमाल करना है आउटर स्पेस को। फिर जो ये आर्टेमिस प्रोग्राम के बारे में हमने बात की तो ये, ये भी वैसे ही है जैसे यहां पर हमने बताया। तो यार पहला तो ऑलरेडी जा चुका है, दूसरे में फ्लाई बाई मिशन है, तीसरे पर एस्ट्रोनॉट्स लैंड करेंगे और चौथा जो होगा उसमें हम लोग बात कर रहे हैं वहां पर मून पर अपना एक कुछ तो स्टेशन बनाने का। तो ये पूरा आर्टेमिस, आर्टेमिस अकॉर्ड है, आर्टेमिस प्रोग्राम है नासा का, एक लॉन्ग टर्म प्रोग्राम है। तो इंडिया इसका ट्वेंटी सेवेंथ सिग्नेटरी बना है। तो देखो अब मैंने तो देखो आर्टेमिस का पूरा वेबसाइट छान मारा भाई साहब, उसमें कहीं पर भी इंडिया का जिक्र नहीं है। होगा तो बड़े अंदर अंदर कहीं होगा, ऊपर ऊपर से देखने में कहीं नहीं है। तो India is not one of those country जिसको कि आर्टेमिस जो है ना बड़ा खुशी खुशी लेना चाहता है। It is something more to gain by इसरो। इसरो को ज्यादा फायदा मिलने वाला है और इसरो के साथ साथ प्राइवेट इंडस्ट्रीज को भी फायदा मिलने वाला है इंडिया के। क्यों? क्योंकि हम एक बड़े प्रोग्राम का हिस्सा बनने वाले हैं। तो अगर इसके बेनिफिट्स की बात की जाए, एनालाइज करने की बात कर रहे हैं ना कि इंप्लीकेशन क्या होगा, तो पॉजिटिव इंप्लीकेशन भी होंगे, नेगेटिव इंप्लीकेशन भी होंगे। तो पॉजिटिव इंप्लीकेशन जो हमें लिखना है, अच्छा सबसे पहले तो हम ये बता देते हैं कि आर्टेमिस अकॉर्ड अभी तक तो हम लोगों ने जो भी किया है ये सब एक इंट्रोडक्शन के तहत ये सारी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए कि आर्टेमिस अकॉर्ड क्या है। कुछ नहीं समझ में आता है यार तो आप अपने इंट्रोडक्शन को लिखने के बाद एक बादल बनाओ और इसमें लिखो भाई साहब आर्टेमिस अकॉर्ड, और इसके चार हिस्सों में चार फेजेस को, फेज वन ये, फेज टू ये, फेज थ्री ये, फेज फोर ये, छोटे छोटे दो दो शब्दों में, दो दो शब्दों में मैं बोल रहा हूं बस, वहां पर भी बादल बना बना के आप क्या करो, एक इंडिकेशन दे दो एग्जामिनर को कि मेरे को आर्टेमिस अकॉर्ड के बारे में भाई साहब फुल फ्लेजेड इंफॉर्मेशन है। इससे क्या होगा, एग्जामिनर का कॉन्फिडेंस आपके आंसर पर बन जाएगा। अब इसके बाद अब अपना क्वेश्चन स्टार्ट करो, क्योंकि दस ही मार्क्स का है तो आपके पास डेढ़ सौ वर्ड है, मतलब यहां तक पहुंचते पहुंचते आपके पचास वर्ड से ज्यादा नहीं होने चाहिए किसी भी कीमत पर, क्योंकि यार बाकी के क्वेश्चन भी तो सॉल्व करने हैं। पचास वर्ड वो भी मैं मैक्सिमम बोल रहा हूं, अगर चालीस पर खत्म हो जाए तो और बेहतर है। बट एनी how यहां पर फिर अब ये बोल रहा है कि यार देखो इंप्लीकेशन को जरा एनालाइज करो। हमारे पास ले दे के मुश्किल से बचे हैं अस्सी वर्ड्स आप बोल सकते हो, तो चालीस वर्ड इधर मिलेंगे, चालीस वर्ड इधर मिलेंगे, मतलब कि अगर दस दस वर्ड की एक एक सेंटेंस लिख रहे हो तो भाई साहब चार पॉइंट यहां लिख पाओगे, चार पॉइंट यहां लिख पाओगे, इससे ज्यादा कुछ नहीं हो पाएगा। यही तो है ना। अगर यही चीज आप पहले से डिसाइड करके नहीं आंसर को लिखोगे, अप्रोच ऐसे करोगे, तो उस बेसिस पर यार आप फिर किसी एक सेगमेंट को इतना ज्यादा लिख लोगे, बाद में पता चलेगा कि यार ये तो पूछा ही नहीं था, ये तो पर्पस ही नहीं था इसका। तो मोटा मोटा यहां पर हम देख रहे हैं कि क्या क्या फायदे होंगे, पॉजिटिव इंप्लीकेशंस क्या होंगे। पॉजिटिव इंप्लीकेशन में सबसे पहले यार देखो इंडिया का अभी दो सबसे रीसेंट प्रोग्राम जो है वो एक हमने ऑलरेडी जिक्र भी किया है उसका, एक है आपके लिए गगनयान मिशन है ना, एक आपके पास क्या है गगनयान है। और इंडिया धीरे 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 क्या कर रहा है, स्पेस टूरिज्म की तरफ आगे बढ़ रहा है। स्पेस टूरिज्म के लिए ह्यूमन फ्लाइट्स का होना जरूरी है, ह्यूमन स्पेस फ्लाइट्स का। और इतना तो इंडिया को पता है कि भाई साहब जिस हिसाब से इंडिया ने ऑलरेडी चंद्रयान मिशन को सक्सेसफुली कंडक्ट किया, मंगलयान मिशन को सक्सेसफुली कंडक्ट किया, और इसकी चीप कॉस्ट, चीप बोले तो वो चीप वाला चीप नहीं भाई साहब, एक्चुअल में सराहनीय है ये काम कि इतने सस्ते दामों पर ये इतने बड़े-बड़े काम कर जा रहा है। तो इसके जरिए क्या होगा, एक पॉजिटिव नोशन पूरे विश्व भर में जितने भी लोग इसके सिग्नेटरी होंगे, जब भी इसरो को या फिर यहाँ के साइंटिस्ट को सुनेंगे तो वो एक बढ़िया रिलेशन डेवलप करेंगे, not just with this Artemis Accord.
बल्कि जिस हिसाब से इंडिया अपनी बात इस अकॉर्ड के अंदर की मीटिंग्स में रखेगा, उससे इंडिया को एक पेंडोरा बॉक्स जैसा एक ओपनिंग देख सकते हो कि हाँ चलो इसरो अभी अपने देश के लिए तो करता ही था, बट कलेक्टिवली भी जब उसने काम करना स्टार्ट किया तो दिस इज द बिगिनिंग. और वो दिन दूर नहीं है कि जब, जैसे कि अभी जब आप करोगे ना तो नासा वगैरह क्या है कि यूरोपियन स्पेस एजेंसीज, जाक्सा, इन लोग को ना थोड़ा ज्यादा महत्व देते हैं। तो अभी इसरो को उस हिसाब से ट्रीट नहीं, मतलब ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि उसको कम आंकते हैं, लेकिन फिर भी अभी इसरो बस नया नया उठा ही है, है ना, तो उसको अब अपना स्पेस बनाना है, तो ऐसे प्रोग्राम्स के थ्रू उसका स्पेस बहुत ही जबरदस्त बनेगा। This is this is one of the points. इसके अलावा आप ये बोल सकते हो कि इंडिया को ना उसके जितने भी रिसेंट मिशंस हैं, जैसे कि गगनयान मिशन है, जैसे कि इंडिया को अपना भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन बनाना है, भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन बनाना है, तो प्रॉपर जो स्पेस पॉलिसी आई है ना 2000 अगले कब की आई है, 2047 तक की आई है शायद, तो उसमें ये सारी बातें धीरे धीरे करके लिखी गई हैं कि हम लोग को जल्द से जल्द अपना भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन चाहिए, हम लोग को भी मून पर मैंड मिशन भेजना है, है ना, चंद्रयान 4 जो होगा हमारा वो मैंड मिशन जैसा कुछ हो सकता है। तो इन सब पर चर्चाएं चल रही हैं। उसके पहले हमें गगनयान मिशन परफॉर्म करना बड़ा जरूरी है। अब इन सब चीजों के लिए एक फंडा जो लगता है वो है आपका क्या, वो है आपके लिए कि भाई इंसानों को स्पेस में भेजने के लायक हैं क्या। तो हालांकि देखो अपने गगनयान मिशन में भी ऐसे बहुत सारे प्रोजेक्ट्स ऑलरेडी डन हैं, लेकिन फिर भी अब इस आर्टेमिस अकॉर्ड के चलते तो इसी साल 2024 में ही मैंड मिशन हो जाएगा। अब अगले साल ये जब गगनयान मिशन भेजेंगे इंडिया वाले, तो यहां से तो कई सारी चीजों को सीख चुके होंगे। एट द सेम टाइम यहां पर का जो प्रोजेक्ट है वो कई ज्यादा एडवांस टेक्नोलॉजीज को लेके चल रहा होगा। उन टेक्नोलॉजीज के थ्रू आपको कुछ नई टेक्नोलॉजीज का भी एक्सेस मिलेगा, वो भी आपको एक अल्टीमेट पुश देगा अपने आगे के फ्यूचर मिशंस के लिए। Gaganyaan is one of them. इसके अलावा आप बोल सकते हो कि स्पेस डिप्लोमेसी को बूस्ट करने में काम आएगा, लाइक माइंडेड नेशंस जो हैं वो एक साथ रहेंगे। और एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट सा मुद्दा ये है इसमें कि देखो, since India has recently started the privatisation of space, उससे रिलेशन में ये बात हम बोल सकते हैं कि जब भी India as a government agency, जैसे इसरो है मान लो, इसरो जब भी ऐसे बड़े अकॉर्ड में या फिर बड़े मिशंस में पार्टिसिपेट करेगा तो अपने छोटे मोटे काम के लिए तो यार वो भी प्राइवेट सेक्टर पर डिपेंडेंट होगा। जैसे कि अभी अग्निकुल कॉस्मोस या फिर अग्नि लेट इंजन की बात की थी हम लोगों ने, क्रायोजेनिक इंजन की बात की थी। इंडिया के इसरो के पास अभी सॉरी सेमी क्रायोजेनिक इंजन, तो ये सेमी क्रायोजेनिक इंजन नहीं है, लेकिन अग्नि लेट जो इंजन है वो क्या है, वो थ्री डी प्रिंटेड, एक बार में कोई मतलब उसमें जोड़ जाड़ नहीं है कि स्क्रू से टाइट कर दिया। थ्री डी प्रिंटेड अग्नि लेट जो इंजन है वो सेमी क्रायोजेनिक इंजन है। तो ऐसे कई सारे एडवांसमेंट ऑलरेडी हमारे प्राइवेट प्लेयर्स कर रहे हैं। तो ऐसे सभी चीजों के प्रोडक्शन एक्टिविटीज को वो प्राइवेट प्लेयर्स को भी मिलेगा। प्राइवेट प्लेयर्स को जाएगा तो मतलब है कि टेक्नोलॉजी ट्रांसफर होगी उन तक भी। तो ये ना ड्रॉप बाय ड्रॉप ही सही, लेकिन सबको इनरिच करेगा, ऐसा, ऐसा हम लोग इसके पॉजिटिव इंप्लीकेशन में बात कर सकते हैं। अब इसके बाद इसके अगर हम लोग थोड़े से नेगेटिव इंप्लीकेशन की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, देखो कि इंडिया जो है वो कई सारे देशों के साथ रिलेशन बनाने की कोशिश करता है। जैसे Russia is one of them. Russia का अपना लूनर मिशन है, है ना, लेकिन रशिया का जब अपना लूनर मिशन है यार, तो अब रशिया हो सकता है कि इस स्ट्रैटेजिक मूव पे जहां पर इंडिया यूएसए का साथ दे रहा है स्पेस सेक्टर में, वहां पर रशिया को थोड़ा बुरा लग सकता है और साथ ही साथ इंडिया के लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट मोमेंट होगा इसको मैनेज करना। बट एनी how कोई बात नहीं है, हम इसमें और क्या क्या चीजें नेगेटिव इंप्लीकेशन में बोल सकते हैं। सबसे पहले ये तो था जियोपॉलिटिकल कॉम्प्लिकेशन की बात कर सकते थे। सबसे पहले क्या है कि स्ट्रैटेजिक ऑटोनॉमी का लॉस हो सकता है कि अभी तक हम लोग जितनी भी चीजों को सीखते आए हैं, अपने हिसाब से करते आए हैं, उन सब में हस्तक्षेप हो सकता है, है ना, बाधाएं आ सकती हैं, आपके जो खुद के पर्सनल लॉज हैं उन पे कॉन्फ्लिक्ट हो सकते हैं, तो वहां पर आपको थोड़ा सा नीचे आना पड़ सकता है। फिर हम ये भी बात कर सकते हैं कि टेक्नोलॉजी ट्रांसफर की जो एक पर्टिकुलर लिमिटेशन है कि यार देखो पहले भी ऐसा हुआ है कि हम लोग को जब क्रायोजेनिक इंजन चाहिए था तो क्रायोजेनिक इंजन देने को कोई तैयार नहीं था, उनको लग रहा था कि क्रायोजेनिक इंजन से ये पता नहीं क्या मिसाइल वगैरह बना देंगे। भाई साहब मिसाइल में हम लोग क्या ही इस्तेमाल करेंगे उसका, अभी तक भी इस्तेमाल नहीं किया बनाने के बाद भी, बट फिर भी ये सब कह के ना यूएसए ने उस टाइम क्रायोजेनिक इंजन दिलाने से बिल्कुल साफ-साफ इनकार करा दिया था। तो वैसे ही अभी भी हो सकता है यार, है ना, सरकार मतलब गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डिपेंड करता है कि क्या होने वाला है। तो ये सारे चैलेंजेस हमारे पास रहेंगे। अपने इंडिजिनस स्पेस प्रोग्राम में कुछ इन सब जगहों पर जब हमारा बैंडविड्थ इस्तेमाल होने लगेगा, यूसेज में साइंटिस्ट यहाँ पर ज़्यादा टाइम देने लगेंगे, तो हमारे खुद के जो प्रोजेक्ट्स हैं वो भी डिले हो सकते हैं। This is one of the least important reasons या फिर इम्प्लीकेशंस। तो इस तरीके से आप इसके आंसर लिख सकते हो। फिर इसके बाद हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर फोर। जी ये रहा क्वेश्चन नंबर फोर में ये है कि बायोटेक्नोलॉजी से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। बायोटेक्नोलॉजी से हर साल एक क्वेश्चन आता है और ये एक ब्रॉड पर्सपेक्टिव में क्वेश्चन पूछा गया है कि आप बताओ कि बायोटेक्नोलॉजी का कंटेम्प्रेरी हेल्थ केयर सेक्टर में क्या सिग्निफिकेंस है, क्या एप्लीकेशन है। सिंपल, इलस्ट्रेट, इलस्ट्रेट जब भी बोले तो आप हमेशा ध्यान देना कि illustrate is something denoting examples.
है ना। आप अपनी बातों को रखने के लिए आपको थोड़ी सी चीजों को मतलब ध्यान देना पड़ेगा यार इस पे। और बात किसकी हो रही है? स्पेसिफिकली रेड बायोटेक्नोलॉजी की। Red biotechnology, red biotechnology is always related with the contemporary health care sector, या फिर हम यूं बोल सकते हैं कि जो रेड बायोटेक्नोलॉजी है वो बेसिकली हमारी फार्मेसीज के लिए या फिर वैक्सीन डेवलपमेंट के लिए इस्तेमाल में लाई जाने वाली बात है, है ना, जहां पर हम लोग मेडिसिन की बात करते हैं। अब देखो, जब भी बायोटेक्नोलॉजी के हेल्थ केयर सिस्टम की बात हो तो अब आपको क्या-क्या चीजों पर ध्यान देना चाहिए, मतलब कि आपका दिमाग, आपका सोच जो है वो कैसे डेवलप होना चाहिए, मैं उस पर अब थोड़ा सा एम्फेसाइज करने की कोशिश करता हूं। देखो, ये जो बायोटेक्नोलॉजी है ना, इस बायोटेक्नोलॉजी का अपना एक हेल्थ सेगमेंट पर जब आप आते हो, जैसे तो देखो बायोटेक्नोलॉजी आपके एग्रीकल्चरल सेक्टर में भी बहुत तेजी से काम करता है, बट जब भी आप हेल्थ सेक्टर की बात करते हो तो इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो आता है आपका ड्रग एंड वैक्सीन डेवलपमेंट, है ना। क्या आता है? ड्रग एंड वैक्सीन डेवलपमेंट सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा है उसका। तो यहां पर हम लोग सबसे पहले इस चीज को मेंशन करना स्टार्ट करते हैं कि जब भी हेल्थ केयर की बात हो, हेल्थ केयर कब बायोटेक की, तो हम लोग क्या-क्या चीजों को मेंशन कर सकते हैं। Point number one is again red, red biotechnology, जिससे medicine and vaccine development. Example जब भी लिखना हो तो कोविड नाइनटीन के बहुत सारे एग्जाम्पल्स मिलेंगे आपको। ओमिक्रॉन वेरिएंट का जेमकोवैक एमआरएनए वैक्सीन जो है वो अपने आप में वैक्सीन की बात करता है। मेडिसिन में जब भी आप बात करो तो आज के टाइम पर यार देखो जो मेडिसिन है ना वो बेसिकली फार्माकोजेनोमिक्स पर डील करता है। किस पर? फार्माकोजेनोमिक्स। ये फार्माकोजेनोमिक्स क्या है यार? ये आपके जीनोम की स्टडी के बेसिस पर मेडिसिन अलॉट करने की बात करता है। This is something about personal medical care, है ना, personal medicine. This is one point. फिर इसके बाद जब भी आप लोग नेक्स्ट इसको देखो तो आप हमेशा बात कर सकते हो एक प्रकार से बायो रीजनरेशन का। बायो रीजनरेशन के अंदर में क्या क्या आता है? देखो रीजनरेशन का मतलब है कि हम किसी प्रकार से अपने ऑर्गन्स, टिश्यूज, इन सबको रीडेवलप करने की बात करें। तो इसमें एक तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या आता है आपका स्टेम, स्टेम सेल्स आते हैं।
स्टेम सेल्स, इसमें IPSC induced pluripotent stem cell लिख सकते हो आप लोग। फिर दूसरे नंबर पर आप लिख सकते हो बायो रिजनरेशन में कि आपको छोटा छोटा ऑर्गन्स ही तो बनाना था, है ना, ऑर्गन्स बनाना था, तो आप डीएनए से डीएनए से थोड़ा सा मैनिपुलेट करके वो किसी एग को रिट्रीव करके, जो हम लोग बोलते हैं ना सोमैटिक सेल न्यूक्लियर ट्रांसफर, जिससे कि हम लोग क्लोनिंग करते हैं, क्लोनिंग। तो बेसिकली आप लोग क्या कर रहे हो, आप लोग एक छोटा ऑर्गन या टिश्यू को क्लोन करके रीजनरेट करके बात कर रहे हो। यहीं पर आपका कनेक्शन आता है किससे, यहीं पर आपका कनेक्शन आ जाएगा ट्रांसप्लांटेशन से, है ना। जितने भी ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन होते हैं उनका, और सिर्फ ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन क्यों बोल रहे हो आप, तो जेनो ट्रांसप्लांटेशन को भी लेके आओ इसके अंदर में। जेनो ट्रांसप्लांटेशन, जेनो ट्रांसप्लांटेशन क्या है कि आप आज के टाइम पर हम लोग क्या कर रहे हैं यार कि हार्ट जो है वो पिक का लगा दे रहे हैं, या फिर जो पैनक्रियाज है वो पिक का लग जा रहा है। तो ये सारी चीजें अगर हम पिग से ड्राइव कर रहे हैं, कभी चिंपैंजी से ड्राइव कर रहे हैं, तो वो क्या है, जेनो ट्रांसप्लांटेशन है। तो वहां पर भी आपके इस बायोटेक्नोलॉजी का अच्छा खासा इस्तेमाल है। इसके अलावा आप बोल सकते हो कि हेल्थ केयर सेक्टर में एक बहुत ही बड़ा सेगमेंट है जिसको हम लोग बोलते हैं A R T, assisted reproductive technology. अब इसके अंदर कितने सारे हैं आपके, आई वी एफ आ जाते हैं, in vitro fertilization, intra uterine insemination I U I, फिर intracytoplasmic, intracytoplasmic semen, semen injection, फिर इसके बाद आ जाता है आपका गिफ्ट और जिफ्ट, गिफ्ट और जिफ्ट। इसी में आपका आ जाएगा आर्टिफिशियल वूम्ब, इसी में आपका आ जाएगा सरोगेसी। सरोगेसी भी, चलो सरोगेसी को हटा सकते हो, बायोटेक्नोलॉजी का इसमें उतना खास इस्तेमाल नहीं है। बस हाँ, इतनी सारी चीजें आप किसमें, किसके अंदर में, हेल्थ केयर सेक्टर में लेके आ रहे हो। अभी तो जो सबसे इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं, जैसे कि मेडिसिन में ही जब भी आप बात कर रहे हो, या फिर आप यूं बोल सकते हो कि बहुत प्रकार के जो नॉन ट्रीटेबल डिसीजेज हैं, लाइक अभी तक हम लोग बोल रहे थे कैंसर, कैंसर के लिए बायोटेक्नोलॉजी के अंदर से आता है कार टी सेल थेरेपी, इसका जिक्र। इसके अलावा जितने भी ऐसे जीन थेरेपीज हैं, जीन थेरेपीज हैं, जैसे कि अभी सिकल सेल एनीमिया को ट्रीट करने के लिए, किसको, सिकल सेल एनीमिया को ट्रीट करने के लिए अभी अभी अप्रूवल मिला है कासगेवी, कासगेवी और लिफजेनिया कंपनी को। This is one of the first, first technology आप बोल सकते हो जिसने क्रिस्पर कैस नाइन का इस्तेमाल करके, क्रिस्पर कैस नाइन का इस्तेमाल करके क्या किया, सिकल सेल एनीमिया या फिर थैलेसेमिया, इन सबको ट्रीट करने की बात की है। और सिर्फ ये चीज यहीं तक नहीं रुकती है।
आपके जितने भी ऐसे न्यूरो डीजेनरेटिव डिसीजेज होते हैं उनको ट्रीट करने में काम आती है। एक हम लोग इसमें पढ़ते हैं क्या, एक हम लोग पढ़ते हैं माइटोकॉन्ड्रियल रिप्लेसमेंट थेरेपी, एमआरटीज, है ना, जिसमें कि मदर के साइड से फॉल्टी माइटोकॉन्ड्रियाज पढ़ाते हैं। मतलब कि ये एक होलिस्टिक टर्म है, जब भी हेल्थ केयर आए तो आप ऐसे पांच छह मोटे मोटे पॉइंट्स को अपने साथ हमेशा रखना, उन्हीं पर आपका क्वेश्चन बायोटेक्नोलॉजी का ज्यादातर सॉल्व हो जाएगा, है ना। ये इंपॉर्टेंस है एक ब्रॉड पर्सपेक्टिव के साथ एग्जामिनेशन हॉल में जाने की। अब वापस से क्वेश्चन पढ़ लेते हैं यार कि सिग्निफिकेंस की बात कर रहा था और एप्लीकेशंस की बात कर रहा था, तो what now we have discussed is significance, कि इन सभी सेगमेंट्स में यार साइंस बहुत ही जानदार तरीके से काम कर रहा है। अगर इन सभी जगहों पर एग्जाम्पल्स आप खोज लेना, एग्जाम्पल्स भी एक एक करके जितना आप दे सकते हो देना। यहां पर एक कुछ और जो नए टर्म्स जो आपको इंट्रोड्यूस करने चाहिए, जैसे कि आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा जेनोमिक्स का नाम सुना होगा, है ना, जेनोमिक्स का नाम सुना होगा। आजकल के टाइम पर एक्चुअल में प्रोटियोमिक्स जो है ना वो भी बहुत चर्चे में है। प्रोटियोमिक्स क्या आप लिखोगे, आप लिखो प्रोटियोलाइसिस, प्रोटियोसिस या प्रोटियोलाइसिस, क्या है ये, प्रोटियोलाइसिस ये, ठीक है, प्रोटियोलाइसिस। यहां पर एक एक टेक्नोलॉजी जो मैं पूरा बताना ही भूल गया वो है रिकॉम्बिनेंट डीएनए। इसके अलावा आप रिकॉम्बिनेंट डीएनए के अलावा और क्या देख सकते हो, जैसे recombinant DNA is what, insulin production में आप इसका एग्जांपल दे सकते हो, इंसुलिन प्रोडक्शन किससे, via E coli bacteria, E coli bacteria health care में भाई साहब डायबिटीज कंट्रोल करने के काम आ रहा है। Similarly gene therapy, gene silencing, ये सारे के सारे फंडे इसके अंदर में आ सकते हैं, ठीक है। अब ये भी क्वेश्चन मतलब यही था कि एक ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में आपको इसका अगर फंडा पता होगा तो definitely you will be able to answer this. अब यहां पर एक प्रॉब्लम बस आपका ये आ सकता है कि सर मेरे को रेड बायोटेक्नोलॉजी नहीं पता थी यार। देखो यार ये तो पता होना चाहिए, थोड़ा बहुत तुक्का लगा सकते थे। रेड is related with इस, आप बोल सकते हो कि ह्यूमन स्किन या फिर मसल और समथिंग लाइक that, और वहां पर कुछ उससे हेल्थ से रिलेट कर पाते तो, मेडिसिन से रिलेट कर पाते तो, बट नहीं पता है तो यार देखो कंफ्यूजन तो होगा। इनफैक्ट आप यूं बोल दो कि इंडिया का सबसे ज्यादा जो बजट एलोकेशन होता है वो भी रेड बायोटेक्नोलॉजी को ही होता है। Approximately more than sixty percent of the budget, more than sixty percent of the budget is contributed to red biotechnology. और इंडिया आज के डेट में वैसे ही बहुत बढ़िया काम कर रहा है बायोसिमिलर्स बना के। बायोसिमिलर्स आर दोज मेडिसिन्स जो कि उनके कॉम्पोजिशन लगभग लगभग वही होते हैं, है ना, केमिकल कॉम्पोजिशन बोल सकते हो या फिर उनको जो भी जिस हिसाब से भी हम बनाते होंगे उसको। तो रेड बायोटेक्नोलॉजी का इतना आप एडवांस टूल्स वगैरह सब कुछ यहाँ पर दे सकते हो, है ना। तो बायोटेक्नोलॉजी का ये सारा इम्प्लीकेशन हो गया भाई साहब। अब यहाँ पर पर्सनलाइज्ड मेडिसिन इन सब की हम लोगों ने बात कर ली है।
अब अच्छा, सिग्निफिकेंस में एक चीज यहाँ पर और आप लिख सकते थे, एक चीज और लिख सकते थे कि जैसे कि बायोटेक्नोलॉजी का ही इस्तेमाल हम लोग, जैसे एक आता है पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, है ना, क्या है पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, पीसीआर, इन सब में भी करते हैं, टिश्यू कल्चर करने में भी करते हैं, टिश्यू कल्चर, है ना। इनफैक्ट कोई भी मेडिसिन के टेस्टिंग करने के लिए, जैसे कि मान लीजिए अब किसी सामने एक इंसान, मान लीजिए महेश है कोई एग्जाम, तो उस महेश के शरीर के, मान लीजिए उसकी आंतें जो हैं खराब हो गई हैं, अब हमें देखना है कि यार ये दवा महेश पे काम कर रही है कि नहीं, तो what we can do in future is कि हम लोग यार जो उसके इंटेस्टाइन है ना, उस इंटेस्टाइन को लैब में एक बार थोड़ा सा उसके ऑर्गन्स को फुल्ली तो नहीं लेकिन हाँ वैसे ही कुछ जनरेट करके देख लेते हैं, उस पर उस मेडिसिन का असर देख लेंगे कि कैसे इफेक्ट करता है। फिर अगर वो पॉजिटिव रिजल्ट्स दे रहा होगा तो डेफिनेटली हम लोग इसको आगे कंटिन्यू कर सकते हैं, महेश को भी दे सकते हैं। तो similarly for the testing purpose as well, है ना, रिसर्च एंड टेस्टिंग, इसको क्या बोलते हैं, इसको वैसे तो देखो गोल्ड बायोटेक्नोलॉजी बोलते हैं, गोल्ड बायोटेक्नोलॉजी के अंदर में आता है, but anyhow you can relate. जब भी कभी आ, ऐसे ही और अगर देखो तो एक तो ग्रीन बायोटेक्नोलॉजी एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, ब्लू बायोटेक्नोलॉजी आपके मरीन से रिलेटेड है, तो ऐसे कई सारे बायोटेक्नोलॉजीज हैं, उन सबका एक बार आप लोग पढ़ लेना कि कौन कौन से टाइप के बायोटेक्नोलॉजीज हो सकते हैं। फिर बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कहाँ गया भाई, अगला क्वेश्चन हाँ आ गया भाई, ये रहा। अगला क्वेश्चन जो है वो बेसिकली हमारे high bandwidth brain machine interface, मतलब कि बीएमआई पर है, brain machine interface. It is talking about Neuralink, है ना, न्यूरालिंक नहीं, न्यूरालिंक लाइक बीएमआईज। तो ये जितने भी इनके ट्रांसफॉर्मेटिव इफेक्ट्स होते हैं, इसमें बोल रहा है discuss the potential transformative effect, है ना, इफेक्ट्स बताने हैं हमें। High bandwidth brain machine interfaces like Neuralink on human life, है ना, लिमिट करना अपने आप को यहां पर। और यहां पर लिखा है critically analyse, critically analyse associated concerns और एथिकल इंप्लीकेशंस। तो ये पंद्रह मार्क्स का क्वेश्चन है और काफी सारी चीजें पूछ डाल रहा है। सबसे पहले जब आप इसको ओपन करोगे इंट्रोडक्शन से, तो आप सबसे पहले इसमें यार बीएमआईज की बात करोगे, हाई बैंडविड्थ बीएमआईज की। हाई बैंडविड्थ बीएमआईज का जिक्र करते हुए आप उसमें न्यूरालिंक के बारे में लिख सकते हो कि ये एक प्रकार की ऐसी मशीन है।
जो कि हमारे ब्रेन और ह्यूमन के बीच में एक लिंकेज क्रिएट करती है। सॉरी, ब्रेन और टेक्नोलॉजी के बीच में, ह्यूमन ब्रेन और टेक्नोलॉजी के बीच में एक लिंकेज क्रिएट करती है वाया ब्लूटूथ या फिर एनी अदर सिग्नल्स या वेव्स, कुछ भी लिख सकते हो। तो यहाँ पर एक इंट्रोडक्शन जैसे ही पता चला एग्जामिनर को, अच्छा इसने न्यूरालिंक के बारे में ठीक ठाक रिसर्च किया हुआ है, तो अब आप इसको आगे बढ़ सकते हो और सबसे पहला पार्ट इसका एड्रेस कर सकते हो कि यार इसका इफेक्ट क्या है ह्यूमन लाइफ पर। ह्यूमन लाइफ पर इसका आप लोग देखो, वैसे तो पॉजिटिव इफेक्ट भी लिखोगे और पॉजिटिव इफेक्ट जैसे ही आप लिखते हो तो क्रिटिकली एनालाइज वाले सेक्शन में नेगेटिव इफेक्ट अपने आप ही आ जाएगा। तो आप फर्स्ट पार्ट को ऐसे मत डिवाइड करना कि फर्स्ट पार्ट में भी बोला है यार डिस्कस करने को बोला है तो डिस्कस में तो यार हम पॉजिटिव भी लिखेंगे नेगेटिव भी लिखेंगे। Negative will already be covered in this second part of the question, तो उतना टेंशन मत लो। Potential transformative effect, Neuralink. Neuralink जैसे ही हमने बोला कि यार देखो ये ना ह्यूमन इंटरफेस के साथ कनेक्शन बहुत बढ़िया बता सकता है, यहां पर आपको तुरंत ये अंदाजा लग जाना चाहिए कि यार इसके साथ ही साथ हम लोग ये देख सकते हैं कि हमारे मोटर फंक्शंस, हमारे जितने भी मोटर फंक्शंस हैं, जैसे कि मान लो कि कोई भी आ, कोई भी शरीर का हिस्सा है जो कि नहीं काम कर रहा है, जो भी नहीं काम कर रहा है उसको वापस से एक प्रकार समझ लो स्टिमुलेट करना, ये सब कौन कर पाएगा, न्यूरालिंक के जरिए हो पाएगा। तो this is one of the point, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। दूसरा है कि आप अपनी यादाश्त बढ़ा सकते हो इससे, है ना। यादाश्त बढ़ाने का मतलब क्या है कि since you have been connected with a device और that device can already be connected with the internet, now you have the access of internet inside your brain. इस तरीके से अब क्या होगा कि आप कुछ भी यार गूगल सर्च कर रहे हो, चैट जीपीटी से बात कर रहे हो, that is all possible with inside the brain. अब उसको कहीं पर भी डिजिटल या डिजिटल स्क्रीन वगैरह की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। फिर आपके जितने भी न्यूरोलॉजिकल डिसीजेज होते हैं, है ना, जैसे कि मान लो बुढ़ापे में हुआ याददाश्त भूलने की बीमारी हो जाती है, या फिर अभी थोड़े दिन पहले, अभी तीन चार दिन पहले ही शायद ये बात ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त की है जितना मैं याद कर पा रहा हूँ, ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त या अगस्त के महीने की ही बात है कि जब एक मैगजीन, नेचर मैगजीन ने इसको पब्लिश किया था कि एपिलेप्सी को ट्रीट करने के लिए भी हम लोग ऐसे ही बी एम आईज का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एक्चुअल में ये किया भी गया, एक दस साल का बच्चा है, उसको एक दिन में लगभग लगभग तीन सौ से ज़्यादा सीजर्स आते थे। सीजर अटैक जब उसको होता था तो उसका डेवलपमेंट, ग्रोथ, किसी चीज़ को सीख पाना, सब कुछ खत्म। ऐसे सिचुएशन में जहां तक अभी तक हम लोग अल्जाइमर, पार्किंसंस डिसीज, इन सब जगहों पर ऐसे हम लोग काम देखते थे, उन जगहों पर बी एम आईज का इस्तेमाल एपिलेप्सी को ट्रीट करने के लिए भी होने लगा। This is again one of its kind जहां पर हम लोग ऐसे डिवाइसेस का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगेन यहां पर हम लोग ये बोल सकते हैं कि हमारे जितने भी आ, क्या बोलते हैं कोई भी शरीर का हिस्सा जो है वो काम नहीं कर रहा है, उसको वापस से ट्रेन करने की बात कर रहे हैं, तो उसमें सहूलियत मिल सकती है हमें इससे। दूसरा, अगर मान लीजिए कोई भी फिजिकली, आप बोल सकते हो कि मतलब शरीर का अगर कोई भी हिस्सा अगर आपका काम नहीं कर रहा है या फिर कम काम कर रहा है, उन दोनों ही सिचुएशंस में आप इसको कर सकते हो, मतलब इससे इसका सहारा ले सकते हो। डीप ब्रेन स्टिमुलेशन के थ्रू आप इसको डेफिनेटली ट्रीट कर सकते हो। और जो आपके सेंसरी एक्सपीरियंसेस है ना, वो भी इन्हांस हो सकती है। जैसे कि it may be possible that अब आप आंखें बंद करके भी देख सकते हो। क्यों? क्योंकि हो सकता है कि यार आपके ब्रेन के जो ऑप्टिक नर्व सिग्नल्स हैं वो उस डिवाइस के कैमरा से अटैच्ड हो, तो आप अपनी आंखें बंद करके उस वाले कैमरा की सारी जितनी भी चीजें हैं वो भी एक ऐसा ही इमेज जनरेट करेगा आपके ब्रेन में, सिमिलर टू योर आईज। और why to go for just visible range, है ना, आप किसी भी रेंज में देख सकते हो यार। आपको अगर थर्मल, थर्मल रेडिएशन कैप्चर करने वाले कैमरास कनेक्ट कर दिया जाए तो आप आंखें बंद करके थर्मल रेडिएशन भी देख सकते हो, आप आंखें बंद करके अल्ट्रावायलेट रेंज में भी देख सकते हो, इंफ्रारेड रेंज में भी देख सकते हो, कुछ भी देख सकते हो यार। इट डिपेंड्स अपॉन कैमरा कौन सा देख, क्या कैमरा क्या चीज़ देख रहा है। तो आपका, आपकी आंखें जो है वो नाइट विजन अप्रूव्ड भी हो सकती हैं कि आपको अंधेरे में भी सब कुछ दिखने लगेगा। तो ये सब चीज़ पॉसिबल है, है ना, सब चीज़ पॉसिबल है इस न्यूरालिंक से। लेकिन आप सबको पता है कि जहां पर इतनी सारी अच्छाइयां हैं वहां पर बुराइयां तो डेफिनेटली होंगी, और वही क्रिटिकली एनालाइज सेक्शन में हमें लिखना है कि भाई साहब एसोसिएटेड कंसर्न्स आखिरकार क्या हैं। तो एसोसिएटेड कंसर्न्स की अगर हम लोग बात करें, और इसमें भी क्लियरली इन्होंने डिफाइन कर दिया है कि देखो एक तो एसोसिएटेड कंसर्न बताओ और एथिकल इंप्लीकेशन बताओ इसका। तो पहले पार्ट पर अगर हम लोग एथिकल कंसर्न्स, सॉरी हम लोग इसमें एथिकल एसोसिएटेड कंसर्न्स की बात करते हैं, तो अब जब एक तरीके से आपका ब्रेन जब किसी एक डिवाइस के साथ कनेक्ट हो गया तो जायज सी बात है यार, डिवाइस को हैक कर सकते हैं, उसके अंदर वायरस भेज सकते हैं, मतलब अब आप भी प्रोन हो इन सब चीजों के लिए। तो फ्यूचर में हमें पता नहीं है कि किस हिसाब से ये टेक्नोलॉजी कितना डिवास्टेशन लेके आएगा, है ना। ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम जनरेट हो सकती है कि नए प्रकार का समझ लो एक साइबर सिक्योरिटी की जरूरत पड़ने लगेगी हमें कि कोई भी इंटरनेट के थ्रू किसी का ब्रेन हैक कर ले रहा है। इनफैक्ट अभी भी हम लोग we, we are driven with the advertisement sections, है ना, we are force to be driven with such, आप बोल सकते हो गॉर्जियस या फिर जो बहुत ही वेल मेंटेन्ड हमारे एडवर्टीजमेंट सामने आते हैं, which grabs our attention and we just follow them. हम बस उनको लग जाते हैं पीछे यार कि क्या बोल रहा है, कैसे बोल रहा है, पढ़ लेते हैं एक बार। अब ये तो हमारे सामने हमारा हाथ कोऑर्डिनेट करके वो ऊपर ऊपर स्क्रॉल करते करते कर रहा था, अगर यही कर जाए तो ब्रेन के अंदर ही सारी चीजें हो जाए। इलेक्शन कैंपेन्स में आपका पूरा थॉट प्रोसेस बदल के किसी को भी कैंपेन जिताया जा सकता है। इलेक्शन में कितने सारे फ्रॉड्स हो सकते हैं इसको लेके, आप किसी को भी इमिटेट कर सकते हो।
आपके पर्सनल थॉट्स पर भी आपका हक रहेगा कि नहीं रहेगा, इस पर भी डाउट होने लगेगा। आपकी खुद की आइडेंटिटी खुद की है या फिर किसी मशीन के द्वारा ड्रिवन है। लॉन्ग टर्म हेल्थ इंपैक्ट कितना पड़ेगा, इसके थ्रू कोई वायरस अंदर जाता है तो वो आपके ब्रेन पर कैसा असर करेगा, we do not know anything about all such things. अब इसका जो एथिकल कंसर्न है वो ही कहीं ना कहीं इसी चीज से लिखा है कि the very existence of human is under question via this technology. क्यों ऐसा बोल रहा हूं? क्योंकि आपका जो कॉग्निटिव माइंडसेट है, जो आपकी पर्सनालिटी को डिफरेंट बनाता है, वो ही नहीं रहेगा। एथिकल कंसर्न यहां पर भी आता है कि किस हिसाब से हम आपको इंटरनेट का एक्सेस आपके ब्रेन के अंदर दे दे रहे हैं। अब आप किसी भी एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस युक्त या फिर जितना भी एक बुद्धिमान इंसान क्यों ना बोल रहे, now you have the access of internet inside your brain, आप कुछ भी कर सकते हो। You can, you can read anything, you can see anything, you can get information of any sector आपके सामने है। अब आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है बच्चों को, है ना। एग्जाम में जाओ, बस बैठो, सोचो, बढ़िया, आपको इंटरनेट का एक्सेस है ही है, दिमाग में जो चीजें आएंगी एकदम बढ़िया हू बहू आंसर लिखोगे, सेम टू सेम जैसा यहाँ मॉडल आंसर में लिखा होता है, है ना। तो these are the ethical concerns कि हमें ये सब काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। अब ये तो एक क्वेश्चन हो गया अपना। आ, इसके अलावा फिर हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो है आपका, कहाँ गया भाई कर्सर, ये रहा हमारा लास्ट क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट है यार। लास्ट क्वेश्चन जो है बहुत ही डिफरेंट टेस्ट का है और ये है हमारा नैनो टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। नैनो टेक्नोलॉजी जो है, नैनो टेक्नोलॉजी यहाँ पर बोला जा रहा है कि nano technology has emerged as a transformative force, जो कि किसी भी मुद्दे पर कम नहीं है भाई, बिल्कुल सही बात है, अलग-अलग सेक्टर्स में। तो इंट्रोडक्शन के लिए तो इसने हमें मुद्दा दे दिया। अब हमें करना है क्रिटिकली एग्जामिन पोटेंशियल एप्लीकेशन क्या है इसके, और पोटेंशियल एप्लीकेशन भी किसमें, सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर और हेल्थ केयर में, है ना। Potential application in just agriculture and health care. So we have to make it very sure कि हम अपने इंट्रोडक्शन में इन दो के बियॉन्ड भी जाके नैनो टेक्नोलॉजी कुछ एप्लीकेशंस लिख दें, जिससे कि हम अपनी, अपने बड़प्पन को शो कर सकें कि भैया हमें आता है बहुत, है ना। तो वो लिखने के लिए आपको ये सब चाहिए होगा। तो यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेटिव फोर्स की जो जरूरत है वो इस तरीके से ही चलेगी। कैसे आप वेरियस सेक्टर्स में काम कर सकते हो, तो पहले तो सेक्टर कौन-कौन से यार, दो तो यहीं पर लिख दिया, कौन-कौन सा, एग्रीकल्चर, दूसरा हेल्थ, तीसरा डिफेंस, चौथा एनर्जी, पांचवा और क्या लिख सकते हो, टेक्सटाइल, और, और क्या कर सकते हैं, agriculture, health, defence, energy, textile, और इसके अलावा मेडिसिन वगैरह तो सब उसी में आ जाएगा।
I think इतना ही है, है ना, मोटा मोटा तो यही है। अच्छा एक, एक, एक और लिख सकते हो आप, इनफैक्ट आप एक लिख सकते हो इन्वायरमेंट और एक लिख सकते हो इलेक्ट्रॉनिक्स। इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करोगे तो वो क्वांटम एलईडीज वगैरह आएंगे ना। अब इनके ना कुछ कुछ आप इंट्रोडक्शन में जब भी आओ तो इन दोनों को ओमिट करके इनके बारे में भी थोड़ा थोड़ा चीज लिख सकते हो आप, है ना? ये हमेशा आप लिख सकते हो कि ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में क्वेश्चन पूछा जाता है हमेशा। सेंटेंस अगर पहला ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में है तो आपके आंसर का इंट्रोडक्शन भी ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में दिखना चाहिए, तो वो इतने सेक्टर्स में दिख सकता है। अब ये कैसे दिखेगा मैं आपको बता देता हूं। ये दो को तो हम डिटेल में डिस्कस कर ही लेंगे। डिफेंस में अभी हम लोग यार नैनो बैटल सूट्स की बात कर रहे थे, नैनो ड्रोन्स की बात कर रहे थे, तो ये सारी चीजों को लिखना। एनर्जी के सेक्टर में आप लोग लिख सकते हो हाइड्रोजन फ्यूल सेल को लिख सकते हो, है ना। हाइड्रोजन फ्यूल सेल जो है वो प्लैटिनम, नैनो प्लैटिनम कैटलिस्ट का इस्तेमाल करता है। फिर आप सो, नैनो सोलर पावर लिख सकते हो, nano solar power, nano solar power is flexible as your bedsheet, या फिर it can be painted over a wall, कुछ भी हो सकता है। टेक्सटाइल में जब आप आते हो तो आप यहाँ पे सन वॉश, सन वॉश टेक्सटाइल के बारे में लिख सकते हो, है ना। अभी भी जो आप देखते नहीं हो कोरियंस एडवर्टाइज करते हैं कि इस शर्ट पर वो कॉफी गिरा और ऐसे ऐसे करके झाड़ दिया, खत्म हो गया भाई, खत्म, कुछ नहीं है, सफेद का सफेद, सफेदी की चमकार बरकरार। तो वैसे ही सन वॉश टेक्सटाइल भी है, रिंकल फ्री, नैनो टेक्सटाइल, ये सब चीजें लिख सकते हो। इन्वायरमेंटल एस्पेक्ट में जब भी आप आते हो, इन्वायरमेंटल एस्पेक्ट में आप क्या लिख सकते हो? इन्वायरमेंटल एस्पेक्ट में आप सबसे पहले तो देखो नैनो सोलर सेल वगैरह ही लिख सकते हो। इसके अलावा यहां पर एक इंपॉर्टेंट है नैनो फैब्रिक टाल आता है। क्या है? नैनो फैब्रिक टाल। ये जो टाल है ना, ये बेसिकली ऑयल स्पिल्स को सोक करने काम आता है। ये अपने वेट के 10 गुना ज्यादा वेट का ऑयल एब्जॉर्ब कर लेता है। तो जब भी ऑयल स्पिल्स होते हैं तो उन सेगमेंट्स में पता नहीं चलता करें कैसे, आग लगा दी जाती है, तो उससे यार जो मरीन एनवायरनमेंट है, बायोडाइवर्सिटी है, वो अफेक्ट होती है। तो ये बड़ा ही सिंपल सा है यार, ऑयल स्पिल हो गया है, ढेर सारा नैनो फाइबर टॉवल लेके आओ, उस पर डाल दो, it will soak and it over, खत्म। फिर इलेक्ट्रॉनिक्स की जब आप बात करते हो तो हमने ऑलरेडी बताया यार कि क्वांटम एलईडीज की आप जब बात करते हो तो this is one of them. इसके अलावा flexi screens, graphene, graphene based transistors, ये सारे एग्जाम्पल्स आपके इस सेगमेंट में बन जाएंगे। फिर इसके अलावा अगर आप एग्रीकल्चर और हेल्थ की बात करते हो, एग्रीकल्चर और हेल्थ की बात करते हो तो इसमें क्या क्या लिख सकते हो? Starting with the agriculture again आप देखो उसी बेसिस पर लेके चलो। एग्रीकल्चर को जैसे हम लोगों ने पहले डिफाइन किया था ना तीन अलग अलग सेगमेंट्स में, आप इसको भी सेम टू सेम वैसे ही डिफाइन करके चलो। कुछ तो प्री हार्वेस्ट, पोस्ट हार्वेस्ट। जब आप इसमें आप कुछ ऐसा करने लगोगे, जैसे मान लो कि आपको फर्टिलाइजर्स के बारे में लिखना है या फिर पेस्टिसाइड्स के बारे में लिखना है, तो उन सब चीज़ों के लिए अलग-अलग कुछ तो आप, जैसे एक नैनो, नैनो यूरिया करके आता है ना, लिक्विड नैनो यूरिया, तो लिक्विड नैनो यूरिया की आप बात कर सकते हो। इसके अलावा आप जब इसके थोड़ा और पहले आओ, मतलब कि प्री हार्वेस्ट के टाइम पर जब आप आते हो तो उस टाइम पर सॉइल हेल्थ को मेंटेन करने के लिए बहुत सारे नैनो टेक्नोलॉजीज का जिक्र कर सकते हो आप। सिमिलरली आप during, during the sown period, मतलब जब आपकी खेती उस टाइम पर अभी फल फूल रही होती है तो उस टाइम पर जो भी पेस्टिसाइड छिड़कने के लिए आता है तो उसको ड्रॉट रेसिस्टेंट बनाना है, क्या बनाना है, वो सारी चीज़ों को आप बहुत अच्छे तरीके से नैनो पेस्टिसाइड, नैनो सेंसर्स के तौर पर लिख सकते हो। क्रॉप इंप्रूवमेंट की बात अगर आप कर रहे हो, मतलब शुरुआती दौर पर ही क्रॉप इंप्रूवमेंट की बात कर रहे हो तो नैनो बायोटेक्स की बात कर सकते हो। तो इन सब तरीके से आप पूरा प्रॉपर इसको तीन, तीन पोर्शन में एग्रीकल्चर को भी लिख सकते हो कि agriculture is again derived into three such components. एक है आपके लिए सबसे पहला जो है वो है आपके लिए क्रॉप इंप्रूवमेंट के लिए, है ना। एक है आपका क्या, क्रॉप इंप्रूवमेंट, एक है आपका क्रॉप प्रोटेक्शन, और एक जब क्रॉप प्रोटेक्ट हो गया, जम गया, फल फूल गया, तो उसके बाद क्रॉप ग्रोथ और क्रॉप प्रोडक्टिविटी पर भी आप देख सकते हो, है ना। तो यहां पर एक ग्रोथ एंड प्रोडक्टिविटी का भी एक ऑप्शन बना सकते हो, और इनके अंदर अंदर सारी चीजों को लिखो। एग्रीकल्चर को भी डिफाइन करके लिखना हमेशा, है ना। दिस इज वन ऑफ, एक, एक और तरीका मैंने दे दिया आपको कि क्रॉप इंप्रूवमेंट, क्रॉप प्रोटेक्शन, इसमें आपके सारे नैनो बेस्ड फर्टिलाई-, फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड्स वगैरह आ जाएंगे, और ग्रोथ एंड प्रोडक्टिविटी इंक्रीज करने वाला। तो ग्रोथ और प्रोडक्टिविटी इंक्रीज करने के लिए तो यार देखो नैनो लिक्विड यूरिया और इन सब का जैसे आठ परसेंट की प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होते हुए दिखती है उसमें, ये सब बातों को आप लिख सकते हो। This is all agriculture. अब अगर इसी चीज को हम हेल्थ से रिलेटेड कुछ बात करें तो हेल्थ से रिलेटेड अगर बात करेंगे तो यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट हम लोग को जो मिलता है मेडिसिन के पर्पस पर, देखो जितना भी बायोटेक्नोलॉजी का एप्लीकेशन है वो मैंने आपको बताया कि वो नैनो टेक्नोलॉजी पर भी बैठता है, फिट बैठता है उसमें। तो इसीलिए जब भी आप हेल्थ सेक्टर की बात करो तो हेल्थ सेक्टर में आप सबसे पहले आप लिख सकते हो एक तो टारगेटेड ड्रग डिलीवरी सिस्टम के बारे में, इसके अलावा एक, एक आ, क्या बोलते हैं स्कैफोल्ड होता है, स्कैफोल्ड वो देखते हो ना बिल्डिंग के बाहर जो ऐसे ऐसे रॉड्स लगती हैं, इसके ऊपर ऊपर फिर लोग चढ़ते हैं और फिर काम करते हैं, है ना। तो वैसे ही स्कैफोल्डिंग नैनो स्केल पर भी होती है। तो कभी भी आपका कोई भी ब्लड वेसल अगर ब्लॉक्ड है उसको ओपन करने के लिए या फिर किसी ऑर्गन को सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए, स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने के लिए हम लोग नैनो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहां पर इसके अलावा आप ये भी बोल सकते हो कि टारगेटेड ड्रग डिलीवरी सिस्टम हो गया आपका मान लो। फिर इसके अलावा एक ना नैनो जेल आता है वुंड हीलिंग के लिए, नैनो जेल। नैनो जेल जो है वो बेसिकली नैनो जेल आपके किसी भी वुंड को, मान लो ऑपरेट हुआ है तो ऑपरेशन को तुरंत के तुरंत हील करने के लिए आप इस नैनो जेल का इस्तेमाल कर सकते हो। इसके अलावा आप और क्या लिख सकते हो, टाइफॉइड डिटेक्शन किट वगैरह लोग बना दे रहे हैं आजकल, नैनो सेंसर्स युक्त है। आपके शरीर में ऐसा हम कुछ एक शुरुआती तौर पर वैक्सीन डेवलप के टाइम पर, वैक्सीन जैसे हम लोग इंजेक्ट करते हैं ना, वैसे समझ लो इसको इंजेक्ट करेंगे एक प्रकार से, अगर इसको इंजेक्ट कर दिया तो आपके शरीर के अंदर जैसे वैक्सीन काम करता है, आपके इम्यून सिस्टम के अगेंस्ट में फाइट करता है, उसी तरीके से आप नैनोबोट्स रहेंगे, वो किसी एप्लीकेशन बेस्ड के बाहरी टेक्नोलॉजी से कनेक्ट हो सकते हैं। जब भी आपके शरीर में कोई भी डेंजरस चीज़ों का सामना होता है तो वो तुरंत एक नोटिफिकेशन आपके मोबाइल एप्लीकेशन पर भेज सकते हैं। तो इस तरीके से ना कई सारे नैनोबोट्स का काम हो रहा है जो कि हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को भी इन्हेंस करने की बात करेंगे, है ना। तो अब नैनो बायोटेक की बात कर सकते हो आप। इनफैक्ट जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि बहुत सारे सनस्क्रीन लोशन लगाते होंगे आप लोग, है ना, धूप से बचने के लिए, तो वो भी एक प्रकार से हेल्थ का ही एक, एक तरीका आप बोल सकते हो। तो एंटी माइक्रोबियल एजेंट की बात कर लो, या फिर हम लोग को ये अल्ट्रावायलेट रेस से बचने की बात कर लो, तो इन सब चीज़ों के लिए भी हम लोग क्या कभी सिल्वर ऑक्साइड का काम लेते हैं, कभी हम लोग प्लैटिनम ऑक्साइड का काम लेते हैं, कभी हम लोग एल्यूमिनियम ऑक्साइड्स का इस्तेमाल करते हैं, जिंक ऑक्साइड्स का इस्तेमाल करते हैं। इन सब चीज़ों का हम लोग इस्तेमाल करके इन सब जगहों पर भी काम करते हैं। इनफैक्ट नैनो फाइबर्स का इस्तेमाल हम लोग कर सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारी टेक्नोलॉजीज हैं जिनको कि आप लोग इन दोनों सेक्टर्स में लिख सकते हो। तो इस तरीके से पोटेंशियल एप्लीकेशन बताना है ना, पोटेंशियल एप्लीकेशन, और जाहिर सी बात है पोटेंशियल ही होगा क्योंकि ये सारी चीज़ें जो भी मैंने अभी तक बताई हैं वो सब पोटेंशियल ही हैं, अभी कोई भी ऐसा नहीं है फुल फ्लेजेड फॉर्म में डेवलप हो चुका है। तो ये पूरा आर्टिकल था अपना आज का डिस्कशन का। अगर फिर भी आपको ना दूसरे किसी भी टॉपिक से रिलेटेड डाउट आता है, ये तो चलो यार बहुत ही छोटा डिस्कशन था हमारा, कुछ ही टॉपिक्स पर था, अगर फिर भी कोई डाउट आता है ना तो आप जरूर से मेरे इस टेलीग्राम चैनल पर आके मेरे से वो डाउट पूछ लेना। इसके डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना पर्सनल टेलीग्राम का भी लिंक दे दिया है कि अगर आपको अलग से भी कुछ डाउट वगैरह कभी पूछना हो तो आप मेरे को अलग से भी मैसेज कर सकते हो, वो सारी चीज़ें आपको इस टेलीग्राम चैनल के अंदर में मिल जाएंगी। तो आशा करता हूँ कि आपको आज का सेशन पसंद आया होगा। आज के लेक्चर में बस इतना ही था। Thank you very much for listening it very patiently friends. Have a nice day. Thank you so much.